हलो एश्रेंट्स आइम गजिंदर शर्माव वेलकम टो अड़र 24-7 स्कूल कैसे हो भाई सारे लोग जल्दी से एक पर कमेंट करके बता दीजिए कि क्या मेरी जो आवाज है वो सही आरे नहीं आरे और हमारी जो वीडियो क्वालिटी है वो परफेक्ट है जल्दी से एक पर कम मैं बोलता हूँ चप्टर नमबर 8 के अंदर से जो आप लोग के थियोरी के किसंस बनते हैं उनके लिए मैंने थोड़ा थियोरी रखा हुआ है और लास्ट में हम लोग करेंगे कुछ लगभग 15-18 किसंस जो एक्जाम के अंदर शर्टी के साथ आएंगे जिसके अंदर निम मैं रथ होने एक्जाम के लिए है और इसके अंदर वही चीज हम लोग पढ़ेंगे जो एक्जाम में आप लोग के लिए सीधा सिंपल ठीक है तो चलिए शुरुआत कर देते हैं सबसे पहले मैं आप लोग का क्विक रिवीजन करा देता हूं क्विक रिवीजन का मतलब है क जैसे करल आप लोगों का माली जी एक्जाम है तो उससे पहले आप लोग जितना भी आप लोगों का थियुरि इस रिलेटिटीड है जा mają आप लोग का जो फर्मुलेस हैं जो दिमार्व में होने चाहीं जिससे आप लोगों को बेनेफिट होने वाला है वो सारी चीजों को आप लोग यहां पर कवर कर लोगे तो सबसे पहले देखे चप्टर नमर 8 की बात करते हैं चप्टर नमर 8 यह सबसे पहले देख लिजिए कि आपको जो इसकी PDF वगयरा जो चाहिए उसके लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा अड़े 24-7 एप है उसको डाउनलोड करना प बहुत कम फॉर्मुले हैं जैसे आप लोग का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन हुआ उसके लावा आप लोग का एनरजी डेंसिटी हुआ और मोमिंटम की बात करने लग जाए तो सबसे पहले देखिए हम लोग यहां से देखते हैं कि एनरजी डेंसिटी की बात की जाती हैं एनरजी पर यूनिट वाउल्यूम की जब बात की जाती है तो यह हमारी हो जाती है और एकशिम्म बैल्यू अपॉन में अंडरूट टू हमारा हो जाता है राइट अवाज नहीं आ रही है यार ऐसा नहीं बर्वाज बिल्कुल पर्फेक्टली आ रही है ठीक है क्या होता है सर एक हमारा होता है mu b is equal to क्या हो जाता है 1 upon 2 mu b का square का rms upon में क्या हो जाता है mu naught अब सबसे बड़ी बात है आप लोगों से कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि बताइए इन दोनों का ratio कितना होता है एक्जाम के अंदर आप लोगों से पूछ लिया जाएगा कि बताइए इन दोनों का ratio कितना होता है अगर इसको हम लोग solve करते हैं तो भाई आप लोगों को पता है कि अगर मैं बात करूं mu e की तो mu e is equal to क्या होता है बेटा 1 upon 2 क्या होता है mu e is equal to जो आप लोगों का हो जाता है जल्दी से हम लोग देखते हैं क्योंकि जिससे आप लोगा time में बर्कुल किल नहीं करूंगा जिससे आप लोग सारे लोग चैब होता है mu e is equal to क्या होता है 1 upon 2 epsilon not और यह हो जाता है E can E not का square आप लोग बोल दीजिए क्या बोल दीजिए E स्कॉयर मैं coordinate is को बोल देता हूं तो इसको तोड़ के लिख सकते हो कि sir अगर e हमारा होगा तो इसको under root की form में आप लोग लिख सकते हो जैसे c के respect में निकाल सकते हो कैसे देखिए अगर आप लोगों नी याद हो तो e not by b not मैंने आप लोगों को लिखाया हुआ है क्या होता है c होता है उसी तरीके से e by b की बात करते हो तो यह क्या हो जाएगा c यहां से e is equal to क्या हो जाएगा bc हो जाएगा ठीक है bc हमारा हो जाएगा और c आप लोगों को पता है कि sir c is equal to क्या होता है one upon under root mu not epsilon not हमारा होता है ठीक है मू नोट और एपसेलन नोट हमारा होता है अगर यह होता है तो रख दीजिए इसके अंदर यहां पर रखोगे e square e square e square रखो तो b square c square हो जाएगा तो c के यह अंडर रूट के अंदर है तो यहां से क्या जाएगा यह हो जाएगा यहां से एक इंसल आउट हो गया यह क्या अजाएगा मीवी जभी हमारा आ इसका मतलब युबी हमारा आ जाता है तो जब इकवल है और दोनों का कॉन्ट्रeausian है वह कितना है इकवल अमाउंट का का कॉन्ट्रeausian वह हमारे कर रहे है ठीक है equal amount का क्या कर रहे हैं बेटा contribution कर रहे हैं ठीक है ओके बेटा ओके बेटा ferromagnet बिरकोल बिरकोल अभी पी लेंगे अभी पींगे ठीक है तो यह हो गया इसके अलावा मैंने देखो यह formula आप लोगों को बताई दिया intensity के respect में एक formula और आप लोगों से पूछा जाता है जिस में आप लोगों के numerical आ जाते हैं theory भी आ जाती है कि सर अगर intensity के respect में तो intensity के respect में अगर आप लोगों से पूछा जाता है तो intensity is equal to क्या हो जाती है और सार energy बोल दीजिये energy upon area in स्पीड ऑफ लाइट हमारा होता है ठीक है क्लियर बात है यह है और इसके अलावा mathematical representation क्या हो जाता है सर अगर मैं बोल रहा हूं कि आप लोगों से पूछा जा सकता है सवाल सवाल पूछा जाता है कि माल लिजिए आप लोगों की जो वेव है वो यारिखेट कर रही है एकस द के अंदर अंधर हमारी जो वेव हो यारिक्षिन के अंदर एक्स द्र करो दोगाmay यह दिमाघ्ड में अच्छे से विठा लिजेए Highway होगा यह दिमाघ में अच्छे से सेट कर लीजिए अब दिमाग में कैसे हम लोग इसको याद रखें तो याद रखने का तरीका है कि पहले अगर यहां पर देखिए यह अगर मेरी एक्स डायरेक्शन है तो यहां पर मैं बोल रहा हूं कि वेव प्रोपोगेट कर रही है वेव कर रही है यहां पर क्या है वाई में कौन है इलेक्ट्रिक फिल्ड हैं हमेशा हमेशा इस तरीके से चलना यान की antiklock वाइस चलना है पहले वαιव आएगा फिर elektromagnetic wave आएगा Alec normally four आएगा और फिर हमारा का मअनिटिक दो हमारा को सकता है कि बताई है जो हमारी electromagnetic wave होता है इनका source कौन होता है इनका source हमारा कौन होता है ठीक है बाई बहुत बढ़िया इनका सोर्स कौन होता है तो electromagnetic waves जो हमारी होती है इनका सोर्स कौन होता है oxalating charge particle हमारा होता है क्योंकि आप लोगों को मैंने बता भी रखा है ठीक है यह सर बेटा बिरकुल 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 अब सबसे पहले देखिए क्या हुआ कि माल लेजए सर सोर्स की बात है तो सोर्स कौन होता है देखो जब भी हमारा कोई charge होता है charging at rest हमारा होता है charge अगर rest के ओसके एपर जार गयोंकि बेटा इस केस में यह हमें क्या देता है सिर्फ और सिर्फ electric field देता है अगर और next जो हमारा है वो है ser oxalating charge particle है क्या है oxalating charge particle है बेटा तो oxalating charge particle है तो यह हमें क्या देता है सर यह हमें देता है electric field, magnetic field और इसके अलावा हमें देता है electromagnetic wave हमें देता है तो यह दिमाग में अच्छे से set कर लीजेए इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है इस चैप्टर के अंदर यह सारा इसका बिरकुल सीजीजे हैं इससे ज़्यादा आप लोग को कुछ भी दिमाग में नहीं रखना है और यह बहुत आसानी से आप लोग कर जाओगे अब हमको सबसे ज़्यादा लोग उसे पूचा जाता है कि सर हमारा क्या होता है कि यूज अफ एक्रोमैंगनेटिक स्पेक्ट्रम के सर इ Soviets की आप लोग को याद रखना है कि सबसे ज़्यादा सबसे ज्यादा सबसे जादा उसकी प्रिक्वेंसी क्या है सबसे कम घ्रिक्वेंसी myth सबसे कम होती है क्योंकि अगर मैं सिर्फ इसको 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 ही बता हूं तो कैसे होगा देखो एक बार देख लीजिए सबसे पहले देखे क्या होता है कि अगर मैं वेवलेंध की बात करता हूं लेमडा की बात करता हूं देखो आप लोगों को पता है सर इस इक्वल टू क्या होता है is equal to होता है hf right है f is equal to क्या होता है बेटा c by lambda क्या होता है c by lambda अगर मैं सिर्फ c को देखू तो c तो constant है क्योंकि speed of light हमेशा constant रहती है अगर मैं बात कर रहा हूं किसकी अगर मैं बात कर रहा हूं vacuum की तो कितना होगा 3 into 10 to the power और 8 मीटर पर सेकेंड यानि कि speed of light के बराबर होगी ठीक है तो f हमारा क्या होगा इंवर्सली प्रपोर्शनल होगा लेमडा के लेमडा जिसकी जादा उसकी wavelength कम यानि कि सब्सक्राइडियो वेवस जो होती है क्या होती है रेडियो वेवस अभिया बाद करने का तरीका क्या हो रेडियो वेवस हुआ माइक्रो वेवस हुआ ठीक है रेडियो वेवस माइक्रो वेवस इंफरारेड ठीक है इंफरारेड विजिबल विजिबल लाइट और उसके वांद में है अल्ट्रा वाइलेट फिर कौन होता है एक्सरे फिर कौन होता है gamma rays क्या होता है gamma rays तो यहनिक सर कितना हो गया तीन तीन छै और एक साथ सबसे ज्याधा wavelength इसकी lambda सबसे ज्यादा highest frequency सबसे ज्यादा कम इसकी लेमड़ा सबसे कम frequency सबसे ज्यादा highest याद रखना नीचे से उपर की तरफ जाओगे या फिर उपर से नीचे की तरफ आओगे तो frequency क्या होती है increasing order में होती है increase होती है और नीचे से उपर जाओगे नीचे से उपर जाओगे तो lambda हमारा क्या होता है increasing order में होता है तो अगर आप लोगों से पूछा जाता है तो आप लोग सीधा सीधा दे दीजिएगा कि कौन की wavelength जादा हुई किसकी कम होई ठीक है easily बता दोगे किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई परिशानी तो नहीं होगी सब लोग आराम से बता दोगे कि सर किसकी wavelength जादा है किसकी कम है किसकी नहीं है यह सारी चीज़े आप लोग easily explain कर दोगे सबसे जाधा IMPORTANT सबसे Πہண Tree इंकि यूज क्या होती है सबसे पहले देखो सबसे पहले हमारे पास कोण सा दिया रखा RAM seeking Pow कहाए ड़ेंगे उसके अलावा और किस में काम आती है तो ये हमारी जो होती है ना nuclear reaction से हमें मिलती है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सर इसका जो use होता है जितनी भी हमारी cancer cells होती है उनको destroy करने के लिए हम लोग इसको काम में लेते हैं कि इसको cancer cells को destroy करने के लिए तो यह बहुत-बहुत बड़ी बेटा और आगे क्या है सर गामारे X-ray तो एक्सरे तो बेटा X-rays को हम लोग कहा हमारे factors होते है उनको देखने के लिए हमारे grip Helen lucky है दे उनके लावा ब्रेज होते हैं उनके अंदर भी अगर कोई भी हमारे crack होता है कोई भी issues होते हैं उनके देखने क radius क soccer करते हैं और X-rays होता है इसको जादा तर हम लोग कहां यूज करते हैं medical lines के अंदर यूज करते हैं जिसमें डाइगोनिस हम लोग जो करते हैं हमारा उसके लिए उसके लावा सर मान दीजाए गर मेरे गाल ब्लेडर के अंदर कोई भी अगर stone वगेरा है तो उसके लिए भी हम लोग इसको यूज कर लेंगे ठीक है kidney के अंदर कोई stone है तो हम लोग इसको यूज कर लेंगे और जितने भी हमारे bridges होते है उसके अंदर भी हम लोग क्या करते है इसको यूज करते है उनको use करने के लिए, उनको साफ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको use करते हैं और उसके अलावा, जितने भी आप लोगोंने देखा होगा कि सर्क कभी कभी क्या होता है, कोई हमारी कॉपी के अंदर करने के लिए भी करते हैं अब हमारा आता है सर इंफरा रेड हमारी जो होती है यह कहां यूज होती है तो यह इंफरा रेड हमें कहां से मिलती है बिटा यह हमें मिलती है हॉट बाडी हमारी होती है जितनी भी हमारी हॉट बाडी होती है उन से हम लोगों को यह मिलती है ठीक है और इनका जो हम लोग यूज करते हैं वो किसके लिए यूज करते हैं सर जितनी भी हमारी therapies होती है उनके लिए हम लोग यूज करते हैं उसके अलावा हमारी जो long distance photography होती है उसके लिए हम लोग इसको यूज करते हैं सारा के सारा जो system है आप लोगों को जो मिल रहा है यह radio waves के थूरू आप लोग देख रहे हो ठीक है clear है तो यहां पर क्या हुआ कि सार radio waves की बात हो गई है इनका यह group होता है अब microwave होती है तो कोई मुझे बताएगा microwave यह सबसे जादा यह माल लीजे स्टार माक कर लीजे जितने भी cbsc के एक्जाम से है cbsc के अंदर इसका हर बार सवाल पूछा जाता है microwave का तो microwave होती है इनको हम लोग यूज करते है aircraft navigation के अंदर हम लोग microwave को यूज करते हैं और इनका जो सोर्स होता है कौन होता है इनका सोर्स देख लिए पढ़ दीजिए यह especially किसके द्वारा प्रेडियूस की जाती है magnetron हुआ इनके द्वारा हम लोग क्या करते हैं इनको यूज करते हैं ठीक है बेटा infrared हमारी देखो मैंने बताई है hot bodies के द्वारा प्रेडियूस होती है जो हमारे molecules होते है hot bodies होती है उनके द्वारा और किसके अंदर हो साय था सर्स रडार सिस्टम के अंदर यूज होती है कहा इनके अंदर जो mostly जो आप लोगों से सवाल पूछा जाता हैं वो पूछा जाता है कि क्या हमारी electromagnetic wave है वो momentum carry करती है energy और momentum carry करती है जी हाँ विरकुल वो carry करते हैं क्योंकि energy उनके पास होगी और momentum वो carry करेगी विरकुल correct है ठीक है clear है नहीं दिमाग में अच्छे से set कर लीज next है आगे आगे चलते हैं आगे देखिए अब हैं हमारा chapter number 9 जो सबसे ज़्यादा important होता है जिसको हम लोग बोलते है रे optics and optical instrument यहाँ पर सबसे पहला जो फर्मूला आता है सब डेवियेशन का आता है डेल is equal to क्या होता है 180 माइनस 2i अब डेवियेशन का मतलब क्या होता है ब हम लोग कोई भी अगर हमारी spherical surfaces के लिए तो वहाँ पर हम लोग एक formula drive करते हैं और वो formula जो हमारा होता है वो होता है n2 by V अब बेटा यह n2 भी कहीं लिखा हुआ हो सकता है यह mu2 भी लिखा हुआ हो सकता है क्योंकि n2 और mu2 दोनों denote करते हैं refractive index को किसको denote करते हैं refractive index को denote करत देगी सरो इसका मतलब सीधा सीधा यह होता है अब देखें क्या हुआ कि अगर बात करोगे तो व Bj het he क्या होता है हमारा हमारी image हुआ और यू क्या हुआ हमारा object की distance हुआ और हमारा क्या होता है radius of curvature होता है mu to minus mu 1 क्या होता है mu to या निक से refractive index of second medium minus refractive index of first medium अब यहां पर हो सकता है air first medium हो second glass medium हो या कुछ और भी हो सकता है बट आप को इससे दिमाग में अच्छे से रखते हुए चलना है जिससे आप लोग को पता रहे रिफ्रक्टिव index याद कर लीजेगा जैसे air के लिए one होता है water के लिए 1.33 होता है काच के लिए 1.5 होता है ऐसा सब का याद कर लीजेगा आप लोगों से पूछा जा सकता है तो डायरेक्ट उसको निकालने से अच्छा है कि हम लोगों को एक लिस उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज हो और हम लोगों से पूछा जा सकता है तो टी आई आई आर को अच्छे से पढ़ लीजेगा ती आई आर को क्या करिएगा अच्छे सी जो हमारा होता है वो होता है critical angle क्या होता है critical yes पेटा 90 degree critical angle होता है 90 वे acids एगर याइट करा रहा हूँ इसको incident कर रहा हूं तो महां से critical angle क्या होगा कि critical angle 90गे तो वह रे वापस क्या करेगी उसी medium के अंदर لاट के आ जाएगी जिस medium से वो गई है उसी medium के अंदर वो लॉट के आ जाएगी, clear बात हुआ, अब बात आती है कि सर इसके अलावा क्या हुआ, अब हम लोग बात करते हैं बेटा, reflection through a prism, prism के through reflection होता है, तो याद रखेगा, इसके अंदर जो बात आती है, वो सबसे बड़ी बात है कि सर, prism के अंदर, हम लोग जो minimum deviation की बात करते हैं, तो वहाँ पे एक हमारा factor होता है, जहाँ incident angle is equal to हो जाता है, immersed angle के, यानि कि I is equal to E के हो जाता है, तो यह आपको याद रखेंगा कैसे, ठीक है, TIR क्या है बेटा, total internal reflection होता है, total internal reflection, ठीक है, वह हमारा होता है, TIR, उसके uses भी आप लोगों को यान होने चाहिए, uses कौन कौन से हो सकते हैं, uses आप लोगों का सर, वो सारी चीज़ आप लोगों को याद होने चाहिए, और इसका देखो formula क्या हो जाएगा, सर, mu is equal to होता है, sin a plus del m by 2, divided by क्या होता है, sin a by 2, यह हमारा क्या होता है, journal formula होता है, जहां से आप लोगों से सीधर-सीधर numerical बन के आता है, तो आप लोगों इसको अच्छे से दिमाग में रख लीजिए, और यह हमारा क्या होता है, इसको और देल मिलिमाम कभी कभी आप लोगों से पूछ ले जाता है, कि deviation के बारे में बताइए, क्या है, deviation जो है, उसके बारे में बताईए, तर यह क्या होता है, mu minus one, और multiply by a, अ हो जाता है, mu minus one, multiply by a, हमारा हो जाता है, ठीक है, क्या होता है एक इंफाइनिट के लिए होता है एक डिस्टिंक विजन के लिए होता है वो हमारा हो जाता है m is equal to 1 plus d by f और हमारा जो infinity के लिए होता है तो वहाँ पर यह हमारा हो जाता है सीधा-सीधा m is equal to d by f ठीक है clear बात है अब हम लोग देखते हैं compound microscope compound microscope की बात की जाती है तो इसके अंदर हमारा जो फॉर्मूला होता है m is equal to m note into m e होता है यानि की magnification power of objective lens into में होगा magnification power of eye lens ठीक है clear है इसको solve करते हैं तो m is equal to आ जाता है minus v not upon u not minus v not upon u not one plus d by f e अब इसको ही अगर मैं लिखना चाहता हूं in the form of in the form of l और f not के respect में तो यह हमारा हो जाएगा बेटा l by f not और one plus d by f e लेकिन बेटा अगर इसको मैं देखना चाहता हूं किसके case में इसको अगर मैं देखना लास्ट हमारा इसके अंदर होता है वो होता है एस ट्रोनॉमिकल टेलिस्कोप अस्ट्रोनॉमिकल टेलिस्कोप की बात करते हैं तो यहां याद रखेगा कि सारी चीज़ आल्मोस सेम रहते हैं यहां बी नोट की जगह एफ नोट हो जाता है यह पूरा का पूरा चैप्टर नंबर नाइन है रियॉप्टिक्स अन उप्टिकल इंस्ट्रुमेंट क्लियर है क्या है रियॉप्टिक्स अन उप्टिकल इंस्ट्रुमेंट है मैंने आप लोगों के लिए क्यूसंस रखे हुआ यह तो मैं आप लोगों डायरेक्ट क्यूसंस करा था उससे बढ़िया था कि आप किसी भी चीज की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसलिए आप लोगों को पहले आपकी मिट्टी जो है ना उसको भुरुबरी कर रहा हूँ, सारे numerical, सारे formula, सारी चीजों को मैं पहले आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, जिससे आप बनेगा या उसका derivation बनेगा, एक होता है diffraction, उसके अलावा इसके अंदर कोई important नहीं, आप लोग बुस्टर्स लॉक के बारें पढ़ते हो, लेकिन बुस्टर्स का नहीं आएगा, जितना मैं according चीज को predict कर पा रहा हूँ, तो बुस्टर्स वो नहीं देगा इस बार, क्यों lambda dy small d, या lambda होती है, wavelength d हमारी होती है, fringe, हमारी जो width, हमारी जो होती है, slit से लेके screen की जो बीच की distance होती है, उसको d बोलते है, small d होती है, हमारी जो slit होती है, उसकी width, lambda क्या होता है, lambda हमारी होती है, wavelength, बीटा हमारा होता है fringe width, क्या होती है, fringe width हमारी हो जाती है, ठीक है, clear है, clear ह इंडर फैरेंस को समझने से पहले आप लोग क्या कर सकते हो बेटा इसको समझ सकते हैं बेटा आप लोगों कीज पता है कि इंडर फैरेंस रिस्पेक्ट में जब हम लोग चीज़ों को देखते हैं इiãoपर फोडेश का स्कुरेर प्लस आई टू का स्कुरेर प्लस टू आई डू कास फई स्टाइए फाई हमारा होता है अ कि को आप लोग हिंदी में बोल तो कलांतर और इसके बोलते हैं सि्टा प्लस अ ऊंबन 뭐야 माकसिमम वैली। के claim पर दूसरी की भी maximum value ओ रहे तो उनका amplitude होता है तो लगिने एक का माकसिममम मरा रहे तो नोनों का होता है difference होता है उस difference की वजए से हमें का मिर्चा दि stretch interference मिलता है किया मिलता है destructive interference हमें मिलता है ठीक है कैसे जैसे अगर यहाँ पर देखोगे तो क्या होगा सर इसका इस तरीके से मिला है दूसरे का भी क्या हुआ इस तरीके से मिला है ठीक है तो इस case में क्या होगा इसका amplitude इसके amplitude के साथ जुड़ जाएगा ये है A2 यह हमारा A1 राइट है A1 A2 जुड़ जाएगा तो A is equal to क्या जाएगा बेटा A1 प्लस A2 ठीक है लेकिन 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 कभी मान लिजा इस तरीके से हो जाता है सर इसका maximum आ रहा है दूसरे का क्या आ रहा है उस time पे minimum आ रहा है तो इस तरीके से आपको याद रखना है ठीक है और एक चीज़ याद रखेगा किसा एंपलिट्यूट जो होता नविटा एंपलिट्यूट जो होता है एंपलिट्यूट जो होता है डारेक्ली प्रपोर्शनल होता है या एंपलिट्यूट का स्क्वार जो होता है प्रपोर्शनल होता है intensity ठीकovure, अब बाता आति है ऐसे सरव पार्थडि कीजिक filsकी बात कर रहे हो अगर पार्थडि एट की बात कर रहे हो तो एक है तो लेकिन रेता हाँ लेक्न दूसरे की बात करता है अगर अगर इसको देखते हो तो n plus e2 का लेमडा ठीक है यह हमारा होता है यह सुन्फ़ेता हां बेटा बिल्कुल बिल्कुल साटा है बिल्कुल कर्क्ठ कहते हो हमारी जो ब्राइट फिरिंज जो उसको कंस्क्रिक्ठिव कहत애 है और जो हमारी डि स्वी के अब आधा दिए सब्सक्राइब साथ कि एक टू पाइव लेम्ड़ा इन्टू पाथ डिफरेंट्स कितना है उस चीज पर डिपेंड करेगा अब बाता है इस सबसे इंपॉर्टेंट है व यह चीज हैं मैं स्टार्मा कर देता हूँ आप लोगो के लिए जो इंपॉर्टेंस वो यह हैं यह important है अभी जो हैं यह दोनों चीज़ है वह बहुत जादा important इसके लावा और कुछ important नहीं है इस chapter के अंदर ठीक है हटा कि ठीक है ठीक है ठीक है किलियर है बिटा डरने की बात नहीं है बरकुल भी डरो मत जो मैं चीज पढ़ा रहा हूँ जितने मैं क्यूस करा हूँगा अगर उनको भी करके चले गया ना तो आपको पेपर अच्छा से बन जाएगा कोई दिक्कत रही आएगी ठीक है सबसे पहले देखो यार यांग से डबल स्रेट एक्सपरिमेंट- यंस डबल स्रेट एक्सपरिमेंट की बात एक सर यंग से क्या हुआ तो यंग सी ने क्या किया था इस ब्राइट फ्रिंज के लिए हम लोग निकाल रहे हैं तो क्या हो जाता है एक से एक से इस इकोल टू एन लेंड़ा डी वाई स्मॉल डी मैं आपको बता दिया लेंड़ा क्या होता है डी क्या होता है स्मॉल डी क्या होता है मैंने सारी चीज एक स्पेंड कर दिये अब हैं हमारे मान लिजिए distance dark fringe की बात करता हूँ तो dark fringe में क्या आ जाएगा यह आ जाएगा 2N-1 lambda by 2 d into small d divided by small d ठीक है यह हमारा formula हो जाता है अब यहाँ पर आदा destructive destructive का case क्या होता है B sin theta बोल दीजिए A sin theta बोल दीजिए यार एक चीज़ आद रखी का जब भी destruction diffraction की बात आती है और हमारे जो यंग्स double state की बात आती है तो जहाँ पर यंग्स में bright मिलता है हमें diffraction के अंदर क्या होता है dark sport मिलता है और जहाँ पर वहाँ पर dark मिलता है यहाँ पर होता है bright मिलता है यानिक सर situation किया हो जाती है just अपोस्ट नोजाती है जैसे वहाँ पे हम लोगों को एनलेम्डा पर क्या मिल रहाँ था एनलेम्डा पाथ Difference था जब हमारी brighter की बात थी लेकिन यहाँ ल्वारा अएगा जब हमारी ऐसे मैं लीजिए खिर मैं बोलता हूँ कि हमारे पास यह शाइन तो ञता है सच्पिर घृता तो निज्व क्या होझ नपीं में दे रहा हूं तो n is equal to 1 हो जाएगा तो यहां से sin theta is equal to कितना आ जाता है पिटा sin theta is equal to lambda by small d अब यहां पर theta है sin theta को अगर मैं बात करता हूं मैं छोटे से small angle के लिए तो proximity theta के हो जाता है तो theta is equal to क्या हो जाता है सर लेमड़ा बात खतम दिमाग में अच्छे से बिठा लो यह हमारी क्या होती है angular width हो जाती है क्या हो जाती है angular width हमारी हो जाती है तो यह chapter number 10 है जिसके important formula है सारे मैंने आप लोग को revise करा दिये अब आते हैं आगे आगे है यह dual nature dual nature के अंदर जादा कुछ नहीं है simple चीजे हैं जिसको आप लोग easily पढ़ पाओगे easily समझ पाओगे जैसे सीधा simple formula होता है वो होता है सर फोटोंस energy की बात करें तो is equal to क्या होता है f is equal to क्या होता है c by lambda हो जाता है तो यह है फोटोंस की energy के लिए power की अगर बात करते हैं तो क्या हो जाएगा सर hf by क्या हो जाता है हमारा t यानि कि सर energy per unit time energy per unit time हमारी क्या हो जाएगा power ठीक है आगे intensity की बात है तो intensity मैंने अभी अभी सिखा क्या है था क्या होता है energy divided by a into t और इसी से एक चीज और आ क्रीफ कर रहा हूं तो मैं लिखूंगा n hf divided by क्या हो जाएगा बिटा t यहां से देखे n by t n by t क्या होता है सर नंबर फोटोन पर यूनिट टाइम अगर यह आ जाता है तो यह हमारा n by t हो जाता है यानि कि सर पावर भाई क्या हो जाएगा hf तो इस तरीके से भी आप लोगों से नंबर फोटोन पर सेकिंड पूछे जा सकते हैं तो दिमाग में सैट कर लिजे अगर नंबर फोटोन आप लोगों से पूछे जा रहे हैं तो आप लोग किस से निकालोगे n by t power is equal to hf ठीक है दिमाग में अच्छे से रख लिजे इस चीज को क्योंकि यह important है जो चीज मैं आज देखो आपको बता रहा हूं ना जिन पर star mark कर रहा हूं उनको अच्छे से पढ़ लीजिए क्योंकि वह important है अब इसके अंदर कोई वो लेगा कि सर आपने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं बता है तो बेटा मैंने आगे क्य अंदर डाल दिए वो सारी चीज आ है मैंने इसके अंदर डाल दिया है जो exam oriented है exam के अंदर सीधे देखने को मिल सकती है intensity क्या हो जाती है सर एनरजी डिवैड़िड एइंटू टी यानिकी energy पर इउनि एरिया इंटू टाइम यह हमारी क्या हो जाती है intensity intensity आगे बाद आती है maximum maximum kinetic energy क्या है यह हमारे किस से आई सरफ photoelectric effect से आई photoelectric जो हमारे effect होता है जो हमारे Einstein जी नियोँ दिया था photoelectric effect जाने कि kinetic energy maximum जो होता है वो होता है HF minus HF दिजाया Hnew बोल दिजाये माइनस होता है work function work function क्या होता है minimum energy requirement work function का मतलब। कितना उसको minimum work करना पड़ेगा the minimum amount of work minimum amount of work यह हमारा क्या होता है work function अब एक है stopping potential stopping potential है बिटा जिसको आप लोग लिखते हो वी नोट इस इकोल टू एच्टी बाई एवान अपॉन लेम्डा माइनस फाई डिवाइड़ बाई डी एई सोरी अब सबसे बड़ी बात है देखो इमार्व में चीज बिठा लो क्या बिठाना है इसके अंदर कुछ तीन ग्राफ है intensity potential difference के frequency के potential difference के stopping potential के तो उन तीनो चारो graphs को देखके जाना तीनो चारो जो graph से उनको देखके जाना क्योंकि उन graph से मुझे लगता है मेरी जो मन हो रहे हैं वह न वह बोल रहा है कि आप लोगों के एक दो क्योंस आप लोग को देखने को मिलेंगे डिवाइड़ भाई होता है फोर पाई एसलें नॉट और डिवाइड़ भाई काइनेटिक एनेरजी जिसकी काइनेटिक एनेरजी मक्सिमम होगी वह उतना ही close जाएगा atom के कितना जाएगा वो जो atom का nucleus होता है ना उसके close जाएगा जिसकी kinetic energy maximum वो उतना ही close जाएगा यानि कि यह हमारी R note जो होता है वो क्या होता है बेटा यह होती है closest approach क्या होती है closest approach की बात है ठीक है आगे देखें क्या है impact parameter है 20 equal to क्या हो जाता है sir kzae square divided by kinetic energy under root one plus cos theta divided by one minus cos theta यह हमारा क्या होता इंपक्ट parameter होता है impact parameter का मतलब क्या होगा अक्सर मान लीजे यह मेरा क्या है nucleus nucleus का यह सीधे simple है यहां से देखिए कि यह इस तरीके से जो moment कर रहा है तो यह इन दोने के पार इंपक्ट बहुति हैं इसको हम लोग बोलते हैं impact parameter क्या बोलते हैं impact तो हम लोग इसको बोल देते हैं इमपेक्ट पैरलमिटर ठीक है क시 Zone ни पट्परमिटर हम लोग बोल देते हैं आगे हमारी आति हैं किसर मेंमात कर रहा हूं किसकी R की, यानि कि Sir, radius of electron in an atom orbit की बात की जाती है, तो कितना हो जाता है। वो हमारा हो जाता है, तो अपन में mpi z mpi z e square n2 h2 epsilon not divided by mpi z e square ठीक है, यह हमारी क्या हो जाती है ऐढ़ tying radius in an atom orbit में, कैसे solve करते हैं, तो आप लोग पता होना चाहिए, और उसके अलावा पहले आप लोग क्या लिखोगे सर एल इस इकोल टू क्या होता है एल इस इकोल टू क्या होता है और यहां से एल की वैलू क्या होती है सर एम वी आर ठीक है एंगुलर ममिंटम ठीक है क्लियर है तो इसको सॉल्व कर लोगे यहां से क्या लोती है वैलो सिटी ऑफ इलेक्ट्रों से इन फोर्ट की बात कर जाता है तो वी इस इकोल टू क्या हो जाता है सर जैड़ इसक्वार डिवाइड़ बाई टू एच एफसायल से नौट और एन एनट और बहुर सा और्बिट की बात है तो कितनी हो जाती है इस इन इस इकोल टूटा माइनस थैटीन पॉइंट सेक्स इंटू जैड़ इसक्वार अपन एन स्क्वार एलेक्ट्रों वोल्ट के अंदर हमारा यह फॉर्मूला आ जाता है राइट है क्लियर क्लियर हैं नहीं है मैंने सारे फॉर्मूल्य आप लोग को रिवाइज करा दी नहीं क्या अब लोग को से प्र या मैंने क्लियर है रखते हो अगर दिमाग में बैट गया है तो मैं आपके आगे चलता हूँ जल्दी से coming's up कर दीजे सारे लोग सारे लोग जल्दी से thumbs up करी है यार fatal से thumbs up कर ये इतने लोग देख रहे हो at least thumbs up तो बनता है thumbs up तो बनता है मैंने देख लो आपको पूरे chapter स्प्राइट के लिए है सर मैंने बेटा आपको सारे की सारे functions हैं, formulas हैं वो सारे मैंने revise करा दी हैं जिससे क्या हैं, आप लोग come time में सारी चीज़ों को पड़ पाओ गया है अब इसके बाद में क्या है, आप लोग के अंदर वो होती हैं कि एक movie हम लोग देखने जाते हैं अगर उसका trailer हम लोगों को पता है थोड़ा सा उसका trailer हम लोगों को पता है तो हमारे दिमाग में बैठ जाता है कि यार ये hero है, ये heroine है ये ऐसे है, ये वैसे हैं, ये ऐसे काम कर रहा है ये ऐसे काम कर रहा है, ये फलाना डिकाना जो भी है वो सारी चीज हम लोगों को पता लग जाती है उसी तरीके से कैम मैंने आपके दिमाग में पूरा पूरा trailer डाल दिया है, अब picture की बात है picture क्या गानना है, आप लोग book उठाओगे फटाफट फटाफट उठाओ या फिर नोट से उठाओ, जो मैंने करा रहा है उनको देखो, फटाफट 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 रीडिंग आउट कर लो read out कर लो, सारी चीज कर लो, और पिर उसके बाद में जाके के इनको याद रख लो एक तो है size of the nucleus क्या होता है r is equal to r0 a to the power 1 by 3 होती है r0 की value क्या होती है 1.2 fm होती है और 1 fm की value क्या होती है 10 1 into 10 to the power minus 15 यह हमारी होती है बेटा कल मज़ा आना चाहिए बस कल आप लोग इस video के नीचे comment करोगे कि सर्फ physics के paper में फोड़ दिया बस आके comment सब को करना है कि सर्फ physics में आपने जो पढ़ा है मज़ा आ गया और कल physics के paper में फोड़ दिया है बस यह comment करोगे तो area of the nucleus क्या होता है a directly proportional होता है a to the power 2 by 3 से ठीक ह है नीचा आता है density of nucleus अब आप लोगों से पता है क्या पूस्ता है सवाल यहां पर पूस्ता है कि क्या हमारी density जो है वह एक उपर depend करती है नहीं करती है यह independent होती है एक मतलब क्या होता है mass number क्या depend करती है मुला सर्व बिल्कुल निकरती क्योंकि यहां पर AI नहीं रहे तो इस इसको समझ सकते हो माल लीजिए आप क्या लेका है दो चीज लेका है अगर आप लोग दो चीज लेका है उनको आप लोगोंने mix कर दिया mix करने के बाद में आपने देखा कि मैं अलग-अलग 5-5 किलो लेका आया था चीजे लेकिन जब मैंने उसको mix किया तो वह 9 किलो ही रह वैसेह क्या होता है सर जब हमारे पास क्या होते हैं दो अलग-अलग कोई नूखली होते हैं उन धूनों को हम लोग जोड़ते हैं जोड़क एक बड़ा बनाती है तो उसकेस में कहता है कुछ in the form of energy क्या होता है लोस का looks हो जाता है कुछका यह क्या हो जाता है। कि सारी आप लोग को गवर करा दी है οल मौस्ट सारी मैंने थियूरिया अप लोग को कवर किपरा दी है जल्डी से मुझे बताई कि。 था है निहां जलदी मुझे बताइए के लिए हाय निया जलदी से मुझे बता दीजिए जलदी से थांसब कर यह उर्म वह लिया तॐ है यह सरकरस चलते हैं हमने सारी सामने आचुका है यह सवाल बताये भाई नेम आफ देपाइट आफ दी एलक्रोमेगनेटिक स्पेक्ट्रम विच इस सूटेबल फोर देर डार सिस्टम यूज इन एरक्राफ नविगेशन बताओ मेरे भाई जल्दी मुझे बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ हाँ बेटाओ इसकी पीडियाफ मिल जाएगी पहले का अंसर क्या जल्दी जल्दी अंसर आने चाहिए सब के जल्दी से अंसर आने चाहिए क्या है पहले का अंसर जल्दी मुझे बताओ बताओ बढ़े क्या है इसका अं माइक्रोवेवस किसे होती है इस्पेशल टाइप जो हमारी वेक्यूम ट्यूपि उती है ईकीश ऐसे टाइप वांक्यूम ट्यूप्स रेक्यूम tubes कौन होती है सर क्रिस्ट्रोन और कौन है magnetron magnetrons और कौन है सर गंडायोड गंडायोड इससे तो यह आ गई ठीक है अब बात आति है sir second corner used to treat muscle strain muscle strain के लिए कौन सी करते हैं infrared किसकी बात कर रहे मेटा infrared infrared और infrared कहां से मिलती है sir hot bodies से मिलती है heart bodies and molecules तीसरा हमारा क्या है यूजट अभल ही उखी अग्यां गन dł1 मेरीं बताओ किया होगा बताओ जल्दी लास्ट वाले का नोगा जल्दी बताओ èn किया होगा के बदाओ एक से आई कर दूस्स आहिए जल्दी बदाओ ये लास कौन ओता है X-ray और कैसे होती है Sir इसके अंदर हम लोग क्या करते है Bombarding कराते है क्या कराते है Bombarding कराते है किसकी जो High Energy Electrons होते है कौन होते है High Energy जो Electrons होते है उनको Metal जो Target होता है उसके उपर Metal Target के उपर कौन है High Energy Electronics बोलो ठीट है है जल्दी मुझे बताओं किलियर है किलियर है सब को किलियर है थमसब कर दीजिए मैंने तीनों के आप लोग को यूज बता दी है तीनों का मैंने सोर्स बता दिया किससे यह आती है यह बैटा बंबाइडिंग ऑफ हाई एनरजी इलक्रोंस ऑन मैटल टारगेट ठीक है और यह मैं मेरे भाइ साइकेंड पर चलते हैं साइकेंड अंसर दा फॉलिए नेन देलक्रोंगेटिक वे विच यूज फोर दा ट्रीग्मेंट ऑफ साइटेन फॉर्म आफ कैंसर राइट देयर फ्रिक्वेंसी रेंज कान से को यूज करते हम लोग जल्दे से मुझे बताओ किस को यूज करते हो इसके अंदर सब्सक्राइब पूचा है कि तिन ओजन लेयर ऑन दी टॉप आफ दी स्ट्रास्फियर इस के रूसल फॉर हुमन सर्वाइवल वाई और लास्ट थाड है वाई इस दा अमाउंट आप दी मोमेंटम ट्रांसवर्ट बाइद एलेक्रो मैगनिट इस इंसिडेंट अन्दा सरफेस सो स्मॉल बताओ क्या और cynसर आएगा यहां संसर बता है यह अंसर क्या रहा है अ मैसरन क्या रहें है the स्कommesर का रहाहे जल्दी बता हूं जल्दी बताओ जल्दी बताओ कौन-कौन होती है पहले कि आ जाएगा पहले कि देखो विचार यूज्ट फॉर्ट ट्रीट्मेंट ऑफ सर्टेन फॉर्म आफ कैंसर कौन आ जाएगा गामा ठीक है इसकी रेंज क्या होती है टैंटीट पावर 22 से टैंटीट पावर 182 फ्रिक्वेंसी जो होती है टैंटीट पावर 182 टैंटीट पावर 22 हर्स अब यह पताओ कौन सी है यहां पर बचाओ थिन ओजैन लियर ऑन दी टॉप ऑफ इस्ट्रॉस्पेर इस क्रूशल फॉर्ट फॉर्ट हुमिन सर्वाइर वाई कौन सी होती है और क्यों होती है नीटर पर सेकिंड अगर इतनी चीज़ स्पीड होगी तो मोमेंटम तो बहुत कम होगा नहीं स्पीड ज्यादा है तो मोमेंटम कम होगा ऑवियसली बात है ठीक है जल्दी मुझे बताओ सैकेंड का क्या रहा है सैकेंड सैकेंड बताओ भई सैकेंड का क्या रहा है सैकेंड में क्या होती है यह हमारी जो अल्ट्रा वाइलिड रेडियेशन होते हैं उसको क्या करती है और अब्जॉर्ब करके क्या करती है हमारे जो हीमियन जो बाडीज है इंसान है उनको क्या करती है सेफ करती है उसे सेफ करती है चुकि वह हमारे लिए क्या होता है डेंजरेस होते है क्या होते हैं डेंजरेस होते हैं ठीक है इसलिए क्लियर बात हुई सब को क्लियर है क्लियर है तो चलिए थार्ड कि उसन थार्ड न्यूमेरिकल है यह बताओ कि आठ डबल कॉन्वेक्स लैंस इस मेड़ आप ऑफ ग्लास ऑफ दे रिफ्रेक्टिव इंडेक्स 1.55 विद बोथ अब दी सेम रेडियस ऑफ करवेचर फाइंड रेडियस ऑफ करवेचर रिक्वाइड इफ दफोकल लेंद इस 20 सेंटी मेटर जल्दी से मुझे बताओ क्या अंसर होगा इसके अंदर हमें दे रखा है रखा है यानि कि मू जो दे रखा है बिटा वो दे रखा 1.55 1.55 दे हैं और इसके रावल हमें बोलाई कि हमारे फोकल लेंद आवो 20 सेंटी सेंटी मीटर यानि की एन वेंगा तो कितना है बिटा 20 cm है यह क्यूशन पूछा जा रहा है बताइए डबल कॉन्वेक्स लैंस है क्या है डबल कॉन्वेक्स लैंस है अगर डबल कॉन्वेक्स लैंस है तो क्या फॉर्मूला बनेगा जल्दी से बता दीजिए क्या अंसर आ रहा है जल्दी से मुझे बताई निम आर की वैलू बताए क्या होगा जल्दी बताए आर की वैलू फाइंड आफ्ट करनी है आर की वैलू देखो आप लोगों को पता होना चाहिए क्या है सरी सरी यह लैंस मेकर फॉर्मूला है लैंस मेकर्स फॉर्मूला से होगा लैंस मेकर्स फॉर्मूला तो मेरे भाई लैंस मे बताओ यहाँ पर क्या दे रखा सर्वन ओपॉन और और क्या दे रखा डबल कॉन्वेक्स लेंसर कॉन्वेक्स लेंस है तो आर्टू हमारी क्या हो जाएगी माइनस में क्योंकि इस तरफ हमारा क्या है कॉन्वेक्स लेंस से तो इस तरफ है तो आर्टू हमारी क्या हो जाएग माइनस में हो जाएगी और i2 अगर माइनस क्यों होगी तो अविसली बात है यह सर प्लस हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 1 upon 20, 1 upon 20 is equal to, बेटा, व्यू, म्यू क्या हो जाएगा, 1 by 555 minus 1, और ये क्या हो जाएगा, सर जी, ये हो जाएगा, सीधा-सीधा, 1 upon R, प्लस में क्या हो जाएगा, 1 upon R, अगर इसको देखोगे, तो क्या हो जाएगा, सर, ये हो जाएगा, 1 upon 20 is equal to, 0.55, 0.55, ठीके, 0.55, जाएगा, 2 by R, तो R को उधर ले जाओ, R is equal to, इधर चला जाएगा, ये कितना हो जाएगा, सर 20 into, 0.55 into 2, is equal to, कितना हो जाएगा, 20 into, ये हो जाएगा, 0.55 का मतलब क्या हो गया, 5 दूनी, 10, 11, 1.1, तो सीधा-सीधा, 1.1 हो रहा है, 1.1 हो रहा है, तो ये कितना हो जाएगा, सर 0 से इसको इटा दो, 11, 11, दूनी, 22, कितना हो जाएगा, 22 cm, कितना हो जाएगा, 22 cm is the right answer, 22 cm is the right answer, जल्दी मुझे बताओ, R is equal to 22 cm, बहुत बढ़िया, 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 अब यहां पर हो सकता है डबल कॉनवेक्स लेंस की जगे कॉनकेव हो जाएगा तो बेटा आइटू मेरा ऐसे क्या से रहेगा आरवन मेरा क्या हो जाएगा माइनस का हो जाएगा अगर यह कॉनकेव की बात करेगा किसकी बात करेगा अगर कॉनकेव की बात करेगा तो यह हमार यानिक सरी क्या दे रखाए डी हमें दे रखाए डी कितना दे रखाए 25 सेंटीमीटर कितना दे रखाए 25 सेंटीमीटर दे रखाए अब इसने बोलाए कि using a compound microscope क्या है using a compound microscope क्या यूज किया इसने इसने यूज किया compound microscope क्या कर लिया है compound microscope की बात इसने कर लिये compound microscope ठीक है compound microscope की बात कर लिए अगर यह compound microscope है तो इसने बोला विदन objective of focal length objective की focal length यानि कि f0 कितना दे रखा बेटा f0 कितना दे रखा है 8 mm ठीक है उसके अलावा बोला है an ips of focal length ips की focal length कितनी दे रखे बेटा IPS की focal length कितनी दिरिकेसर 2.5 cm can bring an object place in 99 mm from the objective lens in the sharp focus यानि की object की length में दे दिये object की length भी दे दिये हमें क्या दे रिक्योब्जेक्ट की लेंड मुनाट मुनाट कितना दे रखा बेटा 9 mm का बोला है from the objective sharp focus what is the separation between the two lenses है अब separation की बात क्या handling की बात कि ऐसे हैं L looking L is equal to quiere而且 sir consort plus में क्या हो जाता है मिविए या फिरенд यूई यूई- làm वां कि बात करने किसकी बात कर रहें भीटएं यूई की बात हम low कर लेते है इक की बात कर लेते हैं यूई यह हमारा हो गया है यूई ठीका यह हमारे पास separation होती है सैप्रेशन की बाद किया है और इस separation के करकोंडिंग क्या हौई तर मुझे वी नौट चाहिए और एक यूझा चाहिए एक तो वी सीय और एक यूनऊट से जल्दी से मुझे बताओ क्या होगा हलो पीटा अधर यह विटा यह इस यह विर्कुल विर्कुल जल्दी से मुझे बदर क्यां सार आ रहा है चाहल बताओ क्या रहा है रहा है जल्दी बीड़ाгов एक मौलमाई जल्दी बताओ अब एक चीज़ बताओ सर वो 25 cm है 25 cm है यह 252.5 cm है और इसको एमेम में कनवर कर लो तो धाई सो हो जाएगा ठीक तो चलिए सबसे पहले देखिए फॉर्मूला क्या कहता है मुझे क्या चाहिए बेटा सबसे पहले चाहिए वी नॉट फाइंड आउट करना है अगर वी नॉट फाइंड आउट करना है तो मेरे को क्या पता होना चाहिए सर मेरे को एक तो एफ नॉट पता होना चाहिए और एफ नॉट कितना है मेरे पास 8 mm है अगर एफ नॉट की बात तो यह हो गया 8 mm अगर मैं बात करता हूँ यहां पे यू नॉट की तो यू नॉट क्या हो जाएगा सर यू नॉट इधर होगा यह किस के लिए है ओका मतलब होता है बेटा अब्जेक्टिव लेंस के लिए अब्जेक्टिव लेंस की बात कर रहा है अब्जेक्टिव की बात क एक्वल 2 one of dane mutually나ट और यहां से क्य πεण isnघ माइनस वन अपवन यूट ठीक है तो 1 अपन वीनलट इस इप्वल लत उग्व टू क्या जाएगा बिटा वन अपन एफटलाइट प्लस में आजाएगा वन अपन यू नोट तो मेरे भाई यहां से देखो कितना हाजै। सर वन अपॉन एट माइनस मोज़ा वन उपन नाइन तो यह कितना हो जाएगा बेटा इसको सॉल्फ करोगे तो 9 8 9 8 2 यहां से देखे 8 9 माइनस करोगे 8, तो कितना आजाएगा, 1 upon 72, यानि कि V0 कि वैलू कितनी आजाएगी, 72 हमारी आजाएगी, V0 कि वैलू कि आजाएगी, 72 हमारी आजाएगी, बोलो आएगी निया, जल्दी बताओ, V0 कि वैलू कितनी आजाएगी, 72 हमारी आजाएगी, V0 कि वैलू कितनी यु यह मैं चाहिए बिटा मैंने थियोरी पढ़ा रहा हुँ बेटा मैंने थियोरी पड़ा है बीटा फियोरी पढ़ा है और त्योरी के क्यू Championship फिल्द शैजे धर है तो आप लोग वेट नकल कि 9 chapter के अंदर theory पढ़ाई है तो बेटा आप लोग खुछ जानते हो theory तो possibilities है ठीक है यहां से देखे क्या हो जाएगा सर अम मुझे चाहिए यूई अगर यूई मुझे चाहिए तो आप क्या हो जाएगा सर वन अपन एफ इस इक्वल टू वन अपन वी माइनस वन अपन यूई अब इसने क्या बोला है परसन विदन नॉर्मल नियर पॉइंट इतना है कंपाउंड माइक्रो से अब्जेक्टिव लैंज कितनी है और आई पीस के कितने देखे टू पैंट फाइव सेंटिमेटर दे रहे है अगर यह तो पैंट फाइव से इसको मल्टिप्लाइ कर लो इसको करो इसको मम में कनवर्ट करने के लिए कितना हो जाएगा यह हो है तो इसको सॉल्फ कर लो बस कित कुछी दिक्कत नहीं और यह हमारी एफी की वैल्यू होगी है और वो किसकी वैली हो जाएगी बेटा बताओ डी हमारा है तो डी का मतलब क्या होता है डिस्टिंक वीजन पर बो ठीक है निया जाल दी बताओ डिस्टिंक वीजन की बात है डी है तो वीई हो जाएगा माइनस में वीई हमारा क्या हो जाएगा माइनस में हमारा हो जाएगा ठीक है माइनस में हमारा हो जाएगा वीई हमारा क्या हो जाएगा माइनस में तो यह हमारा क्या हो गया है वीई हो जाएगा माइनस 200 mm ठीक है क् क्लिए रहे तो देखो यहां से सालूव करो तो मिरे को क्या चाहिए वनगस도 अगर मुझे वनगस्वान वनगस यूइछ ले जाता ह। को इसको अधर ले जाता हूं तो वनगस्वान्यूव क्या हो जाएगा यहां से वनगस्वान एकुल टू हो जाएगा Musaन BUनगस programme zam तो यह क्या जाएगा 1 upon में माइनस में 500 माइनस कितना हो जाएगा 1 upon F E F E कि वैल्यू कितनी है 1 upon 25 तो सीधा सीधा कितना हो जाएगा सर्थ 250 यहां से ले लिजिए 250 यहां से लोगे तो कितना हो जाएगा बेटा 250 यानि कि 1 दा 1, minus 1, और यह कितना हो जाएगा, 10 यानि कि minus 10, सीधा सीधा आ जाएगा, minus 11.250, minus 11.250, बोलो जल्दी बताओ, minus 11.250 हुआ या, minus 11.250 हो गया, तो u is equal to कितना आ जाएगा, u is equal to कितना आ जाएगा, इसको solve करोगे, तो u is equal to आ जाएगा, मेरा 250 divided by 11, minus के अंदर, या आ जाएगा, approximately 11,20, 11,21, 12, 30, 12, 25, 6, लगभात अप्रक्रोक्सिमेटली, इतना चला जाएगा, किस के अंदर आ जाएगा, colon, STEM के अंदर हो जाएगा, ओलो थीक है, जल्दी बताओ, बो बोलो, बोलो, 22.7, minus क्या अंदर, त्वेटी टूपoppoynt सेवट, माइनस के अंदर, माइनस के अंदर है, अब देखो, यहाँ पर क्या है, इसका मोड है, तो L is equal to क्या हो जाएगा, V0 कि वैल्यू कितनी निकली थी, 72, यह कितना हो जाएगा, मोड में है, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, देखो, 94.7, और मीटर में कनवर्ट कर दो, 9.47, सेंटी मीटर, सेंटी मीटर में कनवर्ट कर लो, इससे जादा कुछ करने की जोड़ी, तो यह हमारा अंसर है, यह आप लोगों के पूछा जा सकता है, बेटा, आप लोगों का जो पहला जो पेपर हुआ था, उसके अंदर यह पूछा गया है, पहला जो लगा था, उस पूछा गया है, तो आप लोगो का अटली सिसका पता होना चाहिए, दिमाग में होना चाहिए, 9.47, सेंटी मीटर हमारा आ गया है, ठीक है, क्लिएर है, यह हमारे पास आ गया है, बोटी कहने, जल दी मुझे बताओ, बोलो, क्लिएर है, सब को क्लि mushroom हों का दिमाग में बैठ था sample paper में तो आप लोगों को पता होना चाहिए कैसे solve होता ही है इसलिए मैंने इसके अंदर यह सवाल लिया जिससे आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो और आप लोग easily कर जाओ एक सवाल और ले रहा हूं telescope के उपर telescope के उपर है जल्दी से बताई यह same to same सवाल था तो telescope की length हम से पूछी है एल पूछा है और इसके लाब हमसे कुछा है magnification तो magnification निकाल लो क्या हो जाएगा magnification इसका mode ले लेता हूं मैं देखो minus f not upon f e होता है right लेकिन मैं क्या कर रहा हूं इसका mode ले रहा हूं तो mode पर क्या हो जाएगा f not upon f e सीधा सीधा आ जाएगा तो mode पर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा f not upon f e focal length की कितनी दे रखी है 144 divided by कितना दे रखा बेटा जी 6 तो 6 से करोगे तो 6 12 2 2 और 4 24 हमारा आ गया है अब याद रखना मैंने mode लिया है तो यह 24 प्लस का L is equal to क्या होता है L is equal to the sir f not plus में f e यह हमारी क्या होती है बिटा separation बोलते हैं क्या बोल देते हैं separation हम लोग इसको बोलते हैं तो f not plus f e है तो कितना हो जागा सर 144 प्लस में हमारा कितना हो जाएगा 6 याने कि सर 150 यह लोग इतना सिंपल सा है यह तो यह तो इतना सिंपल सा था बस हो गया कि वाट इस सेपरेशन बिट्विन देम आई पीस और अब्जेक्टिक विस तो 150 सेंटीमीटर हमारा होगा किलियर हो गया सबको यह तो सिंपल सा था एक लाइन का सवाल था उससे ज्यादा कुछ नहीं है ठीक है क्ल बोलो थमसब करो जल्दी से फटा फट बता दो क्लियर हुआ नहीं हुआ आ गया बस यह जो सवाल करा रहा हूं ना उन सवालों को करके भी चले जाओगे ना तो हो जाएगा काम क्योंकि इन से बाहर और कुछ नहीं पूछेगा हो इन से बाहर एक परसेंट भी नहीं है यह टेलिस्कोप का एक सवाल और बन सकता है बोला गया है कि हमारे पास लेंथ इतनी है फोकल लेंथ इतनी आईपीस का इतना है अब मुझसे पूछा गया है सर इसके अंदर चीजे क्या होंगी ठीक है तो सबसे पहले मैगनिफिकेशन पूछा है ठीक है मैगनिफिकेशन हम लोगों से पूचा है तो सबसे पहले बाइखनिफिकेशन क्या होता है वापस निकाल लो मैगनिफिकेशन की बात है मैगनिफिकेशन पावर टेलिकोब व्यूंग डिस्टिंग कुईजन वेंड़ टेलिसकोप इन नॉर्मल एजस्टमेंट का मतलब होता है बिटा जब वो infinity के ऊपर है नॉर्मल एड़ेस्टमेंट का मतलब होता है जब वो infinity के ऊपर है तो m is equal to क्या हो जाएगा वापस से minus f note upon f e mode ले लो खतम बाद mode लिया है तो तो कितना हो जाएगा बिटा जी यह हो जाएगा सर one forty divided by क्या किया है सीधा सीधा five और कितना हो जाएगा सर पांच दुनी दस और चालेस पांच अठे चालेस 28 हमारी आ गई है इसके चाहो तो इसको माइनस में अगर मोड़ नहीं लेते हो अगर मोड़ नहीं लोगे तो यह कितना आ जाएगा माइनस 28 मोड़ ले लोगे तो भढ़िया नहीं लोगे तो कोई दिखक्त नहीं है सेकेंड मुझस से पूछा गया है बोला सर क्या पूछा गया है उसने बोला है कि the final image is formed at the least distance of distinct reason यानि कि D के ओपर हमारी final image बन रही है final image कहां बन रही है बेटा final जो image जो बन रही है वो बन रही है डी के उपर फाइनल इमेज कहा बन रहे है डी के उपर बन रहे है अज़र डी के उपर बन रहे है थो M is equal to क्या होता है सर M is equal to हो जाता है माइनस F not upon F E 1 plus F E by D बो है या नहीं यह फॉर्मूला सब को याद है निया सब को याद है निया जल्दी बताओ है कि सर F not upon F E 1 plus F E by D ठीक है अब सॉल्फ करो इसको कितना आ जाएगा सॉल्फ करो कितना हो जाएगा F E यानि कि सर 140 divided by 5 1 plus कितना है F E यानि कि सर 5 divided by 25 कितना हो जाएगा यह जाएगा 1 upon 5 6 by 5 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 28 इंटू हो जाएगा पांच और एक्छे सिक्स भाई फाइफ तो छह आडशिंग अड़ तालिस चार और बारार चार सोला एक्सवाड़ सा डिवाइड वाइड़ फाइव तो पास से इसको कैंसल आउट करो पास्तिया पंदरा एक पास्त या पंदरा पॉइंट तीन पांचे का तीस यह लो 33.6 33.6 हमारा हो गया है और लास मुलाइक वट इस अपरेशन बिट्वीन ऑब्जेक्टिम आईपीस लैंस वन फाइनल इमेज एड़ फॉर्म इंपिनिटी ठीक है बेटा सारे आएंगे अब अगर आप यही सोच रहो कि म सब कुछ आएगा ठेंशन मत करो मैंने सारों का आपका रिशूरा इसके बाएं पाइस के नवरा सारों का रिशू रहा है क्योंकि टी बद्व मनरत आने की संभावना नहीं है न आप प्लों आप लोग को पता हो तो तो थीडेटी किल आने की चांसे इस नहीं है रोब आप्टिक्स के अंदर रियोप्टिक्स के अंदर थियोटिकल नहीं आता है कभी भी ठीक है अब यह क्या हो जाएगा वाट इस अपरेशन बेट्विट्विन तो एल इस इकुल टू हो जाएगा गुरुदेव एपनॉट प्लस एफी तो सीधा-सीधा कितना हो जाएगा 140 प्ल लैंसे इकुल सुदा रेडियस ऑफ कर वेचर ऑफ दी आइधर फेस्ट वट इस वैल्यू अफ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ दी माटेरियल ऑफ दा लैंसे बता दो क्या होगा यह सवाल भी अच्छा देखोई पूरा थियोटिकल है कोई निमारिकल नहीं है कोई निमा बोला गया है इकुल सुदा रेडियस ऑफ कर वेचर आइधर फेस्ट वट इस दो वैल्यू ऑफ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स यानि कि म्यू की वैल्यू बता दीजे क्या होगा मैटेरियल अब दी लेंस जो हमने लेंस के लिए मैटरियल यूज के लिए क्या होगा जल्दी इस इकुल टू क्या हो जाएगा आर्टू उसने बोला है और यह हो जाएगा आरके सीदा सीदा लगा दो लेंस में कर वन अपन एफ इस इकुल टू हम्यू माइनस वन क्या हो जाएगा वन अपन आरवन वन अपन आरवन प्लस वन अपन आर्टू ठीक है वन अपन आर्टू ठीके बीटा अब यहां से क्या हो जाए गांतर वन अपर भ एक्षास शींद आपकल क्रणों को मुल्टिप्लाई कर दो तो यहां क्या हो जागा सर आर भाई F is equal to हो जाएक टू मिव माइनस टू ठीक है अब मेरे बाइब यहां से देखो यहां से एप से इस से कैंसल आउट हो जाए क्योंकि सर दोण एक्वल है एक वहले तो यहां पर कितना हो जाए का फ्लस्टू 5 हमारा हो जाएगा reflective index क्या जाएगा ए रियल डेप्त और इसका तो बेटा देख लो फारे रियर डैप्त का और इसका फार्मुला याद कर लो ना सीधा सीधा रियल डाप्त की बात है रियल डेप्त डिवाडेड भाई होती है एपरेंट डेप्त apparent depth is equal to kya uta formula new chyba वोता है नहीं होता है ये formula होता है ये फ्रमुला होता है इस पे सारी आया लिता तो के लियर है के लिधनी है के लिधनी बताहों कुलिए रहला है यह किलियर है यह अढरे किलियर है ख़ल्दी बता दो जलनदी जलन rely ठीक है तो या मारे फौर्मुले होते हैं और शुर्थ अओसी कुछ निया मूडिकल टो रिल डैप्ट अपको नप्रेंट ineप Premier real depth का मतलब होता है देखो real depth का मतलब होता है मान लिजे ये है इसकी मान लिजे real depth है ये T या एक example लेता हूँ देखो मान लिजे ये आपके क्या है glass slab है इसका उपर का refractive index है mu1 इसका है mu2 अब मैं बोलता हूँ कि सर इसके ठिकने से T अब यह हम लोग मान लेता है कि सर ये पूरा का पूरा जो है ये अगर इसको टी मान रहे है तो ये कितना हो जाएगा टी बाइट वह जाएगा ये भी टी बाइट वह जाएगा अब टी बाइट ये तो इसको solve कर लो और आ जाएगा answer यूप का वैल्यू आ जाएगा को दिक्कत नहीं है चलिया नेक्स पर सवाल पर चलते हैं ठीक है नेक्स सवाल है यह यह बहुत अच्छा है यंग सड़ डबल स्लिट का है यंग सड़ इसको इसको solve करने से पहले जिनको थोड़ा थियोरी का वेट कर रहे ना उनको थियोरी पर लिया ठीक है जो थियोरी का वेट कर रहे है सर थियोरी लादो थियोरी लादो तो यह लो थियोरी का क्यूसन यह आ गया है using a higens principle to show how a plane wave front propagating from dancer to rarer medium hence verify the snails law of reflection याद रखना मेरे भाई wave front की बाते हैं यहाँ पर दो चीज़े हैं या तो यहाँ पर देखो dancer और क्या लिखा हुआ है rarer medium लिखा हुआ है नहीं तो आप से पूछा जा सकता है rarer medium to dancer medium दोनों में से कुछ भी हो सकता है बस यह याद रखेगा कि जब rarer से dancer में जाते हैं तो जो हमारी जो हमारी क्या जो wave front बनता है नीचे की तरफ वो क्या होता है dancer में जाता है तो छोटा बनता है as compared to उपर वाले के और जब rarer से dancer से rarer में जाएंगे तो वो बड़ा बनेगा बस इतना सा याद रखेगा और कुछ करना नहीं है बस दिमाग में बैठा लीजिए तो सलिए diagram बड़ाते हैं यह हमारा क्या है बेटा कोई भी सर्फेस कोई भी सर्फेस है कोई बीधिस करा दिया एक तो यहां से डैंसर के लिए landscapes रहे हैं ठीकिए यह मारा सब्सक्राणार मीडियम है कि तवी मेर्म है यह मेले बीचिए यह मेर मीडियम है अब देखो क्या होता है कि सर अगर यहां देक्ते हो तो यह क्या है incident वेफ्रंट यह क्या भीटा आगे बढ़ेंगी तो कितना स्पीड सिंब अगा दैंसर मीडियम इनीचे क्या है रियर मीडियम है जितने टाइम में यहां से यहां पहुंचेगी मालिजह दो क्या हो ओगे ती रिखन एक म sorts देंस करेंगे और इस से क्या होगी यह इसकी तरफ नहीं जाएगी इससे दूर आएगी यह जो हमारा नॉर्मल है नॉर्मल की तरफ नहीं आएगी नॉर्मल से क्या होगी दूर चली जाएगी नॉर्मल से क्या करेगी दूर जाएगी ठीक है अगर यह नॉर्मल से दूर जाएगी तो मैंने है अब एक चीज़ मुझे बताओ यार किया अगर इसको देखते हो तो यह жrit यह फर फरन नाइंटी अगर ये नॉर्मल टण के साथ कितना इंगल बना रिया आई खर ये नॉर्मल 7 बना रही है तो यह नाइंटी आई तो ये कितना हो जाएगा गूर्दे इनन डिय间 90 तो ये कितना होता है 90 तो ये कितना हो जाएगा सर जी I I angle हो गया इसको नाम दे दीजिए ये A, B, ये हो जाएगा C, ये हो जाएगा D बोलो ठीक है ये हो जाएगा D D हो जाएगा अब मेरे भाई एक चीज मुझे बताओ गे थोड़ा सा कि सर अगर ये I है तो ये एंगल हमारा क्या हो जाएगा अगर ये एंगल आर हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा सर 90 माइनस आर अगर ये 90 माइनस आर है ये 90 है तो ये हमारा कितना हो जाएगा सर आर बोलो कितने लोगों को परेशानी होगी किसी को परेशानी हुई बोलो भुझा किसी को परिशानी है डाइगराम को बनाने में आध याद रखना मैंने दूर क्यों बनाया है क्वश्र 21 भी जा रही है बोले वो सकता है आप सबसे पहले मुझे निकालना है साइन आई क्या होता है इस इक्वर्टू क्या होता है गुरुदेव मुटू भाई मुवन होता है यही तो हमें स्नेल स्लोग सिखाता है तो लगाई है इधर सबसे पहले मुझे निकालना है साइन आई साइन आई क्या होता है बेटा एंगल आई यह है साइन निकालो के तो क्या हो जाएगा सर साइन पर्पेंडिकुलर बेस पर्पेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस हाइपोटेनियस बेस क्या हो जाएगा पर्पेंडिकुलर अपॉन ही थीनियस है अगर री बात करता हूं तो क्या हो जाएगा सर साइनार साइनार है ते र है ये 90 है तो ये हमारे क्या हो ग्या पर्पेंडीकुलर हीय क्या हो ग्या है and xy आशनीच सीदा-सीदा करते divided by AC इसको उल्टा करके लिख दीजिए क्या हो जाएगा AC divided by V2 yt AC से AC गया T से T गया यानिक साइन आई भाई क्या जाएगा साइन आर और कितना आजाएगा अरे वी वन भाई वी टू है अगर यह ठीक है तो अगर आपको अगर पता हो तो तो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के रिस्पेक्ट में अगर इसको लिखना है तो क्या होता है mu is equal to होता है c by v होता है नहीं होता है mu is equal to होता है c by v यानि कि sir c और v क्या होती है speed of light in medium in medium ठीक है medium के अंदर कितनी है तो यहां से v is equal to क्या हो जाएगा c by mu हो जाएगा और इसको लिखोगे तो v1 by is equal to c mu1 हो जाएगा और इसी तरीके से v2 लिखोगे तो क्या हो जाएगा c mu2 इस तरीके से हमें लिखना है अगर इस तरीके से लिखना है तो solve कर दो solve करोगे क्या जाएगा solve करोगे क्या जाएगा sin i by sin r और v1 की जगे रखोगे क्या हो जाएगा c by mu1 into में क्या हो जाएगा mute to by c तो c से c cancel out हो गया sine i by sine r is equal to हो जाएगा sir mute to by mu1 mute to by mu1 बोलो ठीक है निया यह हमारा answer होता है यह हमारा answer होता है बोलो ठीक है निया इस तरीके से आपको करना है दोनों का solution सेम रहेगा दोनों का solution सेम रहेगा कुछ करने की दर्वत नहीं है अंशुमान सक्सेना बिटा आपका जो मैस की क्लास है वो शाम को साथ बजे होगी शिशांक सर आपकी क्लास लेंगे ठीक है शिशांक सर समझ में आया निया यह क्यों सन कनफर्म आएगा स्टार माक कर लो कल देखने को मिलेगा सीधा सीधा हो सकता है देखो एक वर्ड को याद रखना डैंसर टू रेरर मीडियम बोल रहा है या रेरर टू डैंसर मील रहा है उस चीज़ का ध्यान रखना कहीं आप लोग यही डैरिवेशन मत करके आना डाइग्राम अगर गलत बना दिया तो वह कार्ड देगा ठीक है संगीत उपाद्या हलो बेटा वह क्या करेगा जरे डाइग्राम गलत बना के आगे हो ना तो वह कार्ड देगा मेरे भाई दिमाग में अच्छे से सैट कर लो अच्छे से सैट कर लो भाई बिल्कुल दिमाग में अच्छे से सैट कर लो ओके बेटा संगीता उपाद्या बहुत बढ़िया यार बहुत बढ़िया इसकूल से आ रहे हो तो बहुत अच्छी बात है वीटा है यह जो कंपाइड मेंट के बच्चे हैं उनके लिए क्लास च महीं पढ़ाने वाला हूँ और यूटूब के अपर में आपको पढ़ाने वाला हूँ टेंशन बिरकुल नहीं जी सुनिये यहां गया सब को समझ अब आ जाओ मैं सवाल छोड़ के आया था पिछला जो बुलाए इन यंग्स डबल स्रीट एक्सपरिमेंट स्लिट आर वन ए अवे फ्रॉंड असलिट्स कैल्कूलेट दफ्रिंज वेड्स वैल लाइट ऑब दी वेवलेंथ 500 नैनोमीटर इस यूजड तीग है यानिक सर लैमडा की बात है लैमडा इस इकोल तो कितना है वेटा 500 नैनोमीटर नैनोमीटर यानिक सर टेंटुदी पावर माइनस 9 और हो स्यक्राइब हो जाएगा मीटर अभाई हमें किया पूछा है हमें कहीं बोला है कैलकुलेट रिंज वेडिटा इब बात किये तो बीटा इस इकोल का हता है किया हुँद किन आफिदा फॉर सो अरी now मेड़े ओस फ्रिंजबीर तो क्या हो मीर्थ है तो तो यहा लैमडा डी ब और नितर ऑना इंटो तैंट्री पावर माइन यह कितना जायागे सरे 500 इन तु तैंट्री पावर उपर जायगा जाए गा-बास थी यह ए गा-ई-गा-ई-जैगा-ई-इस-र फाइए पावर माइनस फॉर और काली शक्तर को मीटर के अंदर या इसको लिख सकते हैं 0.5 mm ठीक है ठीक है बोलो ठीक है निया जल्दी बताओ बोलो ठीक है निया संगीता पेटा टेंशन नालो बिल्कुल मैं आपको पढ़ाऊंगा ट्वल्द का यूटूब पे भी बहुत जल्दी आने वाला हूं फुल फ्लेज्ट पहले की तरह ठीक है मझे से पढ़ेंगे सारे चैप्टर्स को बोलो समझ में आया निया बोलो समझ में आया निया अब एक कुस्ण और दिया हुआ है बोला गया है सेकेंड बोला गया वाट शुट भी दर विर्ट आप टीए स्लेट इन अच्छिमा अफ दिडबल स्लेट पाटन विद दसंट्रल मैक्सिमा अफ दिस सिंगल स्लेट पाटन यहान यानि की सर हमें डबल की बात किया और मैं ब तो क्या है टैन टाइमस ओफ बीटा टैन टाइमस ओफ बीटा वाट इस शुट बीड़ विर्ट आफ इस स्लेट इस स्लेट की बात किया यानिक सर डी निकालना है डी निकालना है मुझे क्या निकालना है डी अगर डी निकालना है बेटा तो क्या हो जाएगा हाँ डी अगर निकालना है तो D उधर बेज़ दो इसको यहां लियाओ, तो D is equal to क्या हो जाएगा, 2 lambda D by small 10 beta, 2 कितना है, 2 हो जाएगा, into lambda कितना है, 500 into 10 to the power minus 9 into D, D का मतलब है, 1 divided by 10 into 5 into 10 to the power minus 4, तो मेरे भाई देखो, पास से इसको cancel out करो, पास तो नहीं, पाद नहीं 50, दस हो, यह 10 है, 10 to the power minus 3 हो जाएगा, तो यहां से क्या हो जाएगा, 2 into 10 to the power minus 7, ओपर जाएगा, 10 to the power minus 3, तो 2 into 10 to the power minus 4, और मीटर, यह हमारे अंसर आ गए, बोल ठीक है नहीं, जल्दी मुझे बताओ, यह second का case था, यह one का case है, बोल जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बोलो समझाया नहीं है, अरे बोल दो, बोलो, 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 किलियर हुआ सबको, थमसब करो जल्दी से, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, कितने बज़े है बेटा, आपका पेपर, पेपर कितने बज़े है, पेपर कितने बज़े है, पेपर कितने बज़े है, पेपर कितने बज़े है, पेपर कितने बज़े है पेपर कितने बज़े है आप लोगों का सीब्सक्राइब का चलिया नेक्स यह होई गया है यह बताओ दवार फंक्शन की बात कि अब सबसे पहले ना आप लोग को पता होना चाहिए कि सर यह जो डाइग्राम है यह कैसे बनेगा यह हमारा वर्क फंक्शन की बात अब एक बार सबसे पहले देखो आप लोगोंने देखा होगा कि सर कोई भी मैटल सर्फेस होती है यह मेरी क्या है मैटल सर्फेस है अब इसके अंदर क्या होते है सर फ्री लेक्टरोंस होते है अब यह अपने आप तो इस सर्फेस को छोड़ने सकते है अपने आप तो इस सर्फेस को नहीं सकते हैं, बोलो clear है नहीं, अपने आप इस surface को नहीं छोड़ सकते हैं, यानि कि सर इनको कुछ amount of energy की requirement है, क्योंकि अगर यह अपने आप छोड़ेंगे, तो इनके पाथ इतनी energy नहीं है, 10 o clock है, तो बेटा, तो दस बजे मैं कब लोगा class? सर, class ले लेना सुबह, यार सुबह कैसे ले पाऊंगा बेटा मैं, सोचो तो सही यार, 10 मुझे पेपर है, तो मुझे 8 मुझे लेनी पड़े, 6 मुझे मैं कैसे ले पाऊंगा, समझो यार, देखो अगर ये मेरे पास है, तो इसका मतलब क्या है, कि सर, यहां से क्या करेगा, य एनर्जी जो है ना, एनर्जी लेगा, माल लेजिए मैंने क्या कि फोटोन की फोर्म में इसको एनर्जी दी, कितनी दिया, is equal to hf मैंने इसको दे दी, is equal to कितनी दे दी पेटा, hf मैंने इसको दे दी, अगर ये एनर्जी लेगा, एनर्जी इसके पास जाएगी, एनर्जी इ बाहर निकल जाएगा किसे kinetic energy maximum से अब ये जो maximum kinetic energy वाला है ना उसकी मैं बात करूँगा Einstein जी ने बोला था कि kinetic energy जो इसके पास maximum है ना वो is equal to होती है जो energy हमने दिया उसमें से minus कर दो work function को work function को minus कर दो kinetic energy maximum जो होती है ना वो और ये क्या है energy energy जो हम लोगों ने इसको दी है energy जो हम लोगों ने दी है यही हमारा क्या होता photo electric effect होता है यह हमारा क्या होता है work function क्या होता है बिटा इसको हम लोग बोलते है work function work function यह हमारा होता है work function work function को लिख सकते हो आप hf not भी लिख सकते हो उसी प्रकार से काइनिटिक एनर्जी होती है यह मैक्सिमम जो काइनिटिक एनर्जी वाला है जो पहुंच रहा है वहां पर इलक्ट्रोन कहां पर एनोड की उपर वहां पर क्या है वह क्या कर रहा है सर वह क्या कर रहा है कि सर हम लोग क्या करते हैं कि stopping potential, जो क्या काम करता है, current को stop करने के काम करता है, उसको हम लोग बोल देता है stopping potential, वो हमारा क्या होता है, EV not, क्या होता है बिटा, EV not हमारा हो जाता है, बोलो ठीक है यह जल्दी मुझे बता हूँ, clear है, अगर clear है तो यहीं से हम लोग निकालते हैं, इसको solve करते हैं, तो यह हो divided by E, बस, इसको इस तरीके से याद रख लो, इस तरीके से याद रख लो, बाकी तो आप लोग इसको solve करें सकते हो, आप देखे हम से पूछा क्या है इसके अंदर, अब हमको दिया क्या है, क्या क्या पूछा है, वो हम लोग solve कर लेते हैं, मैंने पूरा repeat कर दिया है, पूर एक्ट्रेक्ट एक्वेशन में वही बता दिया आपको एक्वेशन यहां बतानी थी मुझे लेकिन कोई बात नहीं अब देखो क्या करना सर पहला बोला है क्या क्या डेटा दिया हुआ है बोला है दा वर्क फंक्शन और देस सींजीम मैटलेश 2.14 एलेक्ट्रीन वॉल्ट वर्क फंक्शन दे रखा है वर्क फंक्शन कितना दिया रखा फॉंचन दिया है 2.14 इन्टू एलेक्ट्रीन वोल्ट में तो 1.6 इंटू 1020 नाइनस 19 रख ये मैने इसको वॉल्ट में convert कर लिया ठीक है आगे बोला है कि वाल लाइट आप दिफ्रिक्वेंसी फिर्क्वेंसी यानि कि सर्जी एफ दिया हुआ है एफ कितना दिया सिक्स इंटू टैन टूरी पावर 14 हर्स टैन टूरी पावर 14 हर्स अब बात आती है सर इसने मुझे बोला है कि maximum kinetic energy of the emitted electrons यानि कि maximum kinetic energy की बात करेगा तो क्या होती है बीटा वो होती है H यह देखो E is equal to क्या होता है बीटा H F होता है तो रख दो इसके अंदर सर H के value क्या है 6.63 into 10 to the power minus 34 into हो जाएगा बीटा 1 into 1 यह 6 into 10 to the power 14 minus 10 to the power 14 minus 2.14 into 1.6 into 10 to the power minus 19 ठीक है अब यहां से देखो कितना हो जाएगा 20 20 हो गया देखो क्या हुआ यहां से क्या हुआ 6.63 into 6 into 10 to the power minus 20 minus 2.14 into 1.6 into 10 to the power minus 19 इसको क्या कर सकता है से multiply करेगा तो हो जाएगा 819.16 36 37 कितना हो जाएगा चैटी अठारा एक चैचंग सथी सरेक्स सैंतिस सैंतिस का साथ तीन चैटीस और तीन उन्चालिस चैटीस और तीन उन्चालिस चैटीस और तीन उन्चालिस यह हो इंटू 10 to the power minus 20 2.14 1.6 into 10 to the power minus 19 इसको सॉल्व कर लो सॉल्व करने पर कितना रहा है कितना रहा है कितना रहा है कितना रहा है 0.554 into 10 to the power 19 कितना आजाएगा 0.554 into 10 to the power minus 19 जूल अभी जूल के अंदर है इसको बदलना ही लेक्ट्रोन वोल्ट के अंदर तो क्या करो डिवाइड कर दो 0.554 into 10 to the power minus 19 divided by 1.6 into 10 to the power minus 19 इससे यह खतम अपके तरह बचाहे यह करो सॉल्व यह आजाएगा हाफ 16 53 48 अर तालेस अरौण जीरो पाइंट 3 4 इलक्ट्रोन वोल्ट कितना आजाएगा 0.34 इलक्रोन वोल्ट यह पहले का अंसर यह फॉस्ट का अंसर सेकेंड का अंसर बोला है कि स्टॉपीं पोटेंशल किसकी बात के बिटा स्टॉपिंग पोटेंशल की बात किया अगर इ kinetic energy मेरे पास आई गई है तो क्या हो जाएगा kinetic energy maximum is equal to हो जाएगा बेटा क्या हो जाएगा एवी नॉट इवी नॉट तो वी नॉट is equal to क्या हो जाएगा इसको रख लो यह जाएगा 0.34 एवी नॉट डिवाइड़ वाइड़ वाई ए तो ई से गया 0.34 वोल्ट वोल्ट हमारा आ जाएगा 0.34 वोल्ट आ जाएगा बो ठीक है निया जल्दी बताओ क्लियर है निया जल्दी बताओ क्लियर है निया बोलो हमसे बोला है लास्ट में बोला है maximum speed of the emitted electrons अगर maximum speed की बात किया तो कितना हो जाएगा 3rd सरहाफ mv square mv square maximum is equal to a kinetic energy तू से multiply कर दो हम नीचे ले जाओ वी इस इकल डो हो जाएगा अंडरूट टू टाइम सॉफ काइनिटिक energy divided by mass और किसकी बात किये speed of the emitted electron यानिकि mass of electron की बात किये तो कितना हो जाएगा बेटा यह हो जाएगा टू इंटू कितनी है energy की बात कि कानेटिक energy की बात किये तो 0.554 इंटू टैंटू पार माइनस 19 divided by 9.1 into 10 to the power minus 31 solve karo kitaraga how it up yes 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 बिर्कुल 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 जल्दी बता कितना आगे कितना आगे solve कर लोर बता दो कितना आगे solve कर लोर कितना आगे या जाएगा 3.48 into 10 to the power 5 कितना आजाएगा 3.48 into 10 to the power 5 meter per second यह answer आजाएगा तो इस तरीके से numerical करने मैंने सारे concept आपको रिवाइस करा दी है और के बेटा चलो देखता हूं मैं ठीक है ओके कल सुभा देखता हूं मैं ठीक है जल्दी मुझे बताओ क्लियर है सब को क्लियर होगा सबको क्लियर है सबको 10 क्यूसंस हुआ है अभी तो और बाक है जल्दी मुझे बताओ क्लियर है नहीं है जल्दी मुझे बताओ क्लियर है नहीं है क्लियर है नहीं है क्लियर है नहीं है क्लियर है नहीं है जल्दी से मुझे बता दो जल्दी से मुझे बता दो और बीटा संगीता अगर आपको कल पढ़ना है पहले चप्टर का वन शॉट देखना है तो कल अधर 24-7 CUT के उपर मेरा वन शॉट होगा तो महाँ देख लिजेगा पहले चप्टर का वन शॉट मैं कराऊंगा ठीक है चलिए ठीक है क्लियर है सब को चलो नेक्स सवाल अम नेक Oh already miejsc आपे में करके वही चीज आप लोगो को अब तो पता ही लगया होगा कि सर्ढ सट एक सार एक चाहें यहां से देखिए इलक्ट्रॉंस की बात है है एक लेक्ट्रों से मैटल सर्फिस के अंदर को मिरभाई क्या होता है सर इसको हमने फोटॉन की अनेर्जी दी फोटॉन को दिया यह फोटॉन जीन एनर्जी और यह बार चला गया काइने टिक इनर्जी मक्सिमूम से तो यह क्या हो जाएगा is equal to क्या होता है बेटा है एच फ और यहां से क्या हो जाएगा is equal to है तो kinetic energy maximum क्या हो जाती है यह माइनस फाइन ओट या फिर इसी को लिख सकते हो kinetic energy maximum is equal to hf not hf minus hf not इसको जैसे चाओ solve कर सकते हो आगे कोई दिक्कत निया इतना अप लोग लेक सकते हो फिक है हम मेरे भाई यहां से देखो बोलाए कि right to feature of the photoelectric effect which cannot be explained by the wave theory पहला क्या होता है सर्य क्या होता है instantaneous process होती है instantaneous क्या होती है प्रोसेस होती है यानिक सब जैसे ही electron के पास जैसे ही electron के पास यह energy I get to say electron भार निकल जाएगा इसको वेट नहीं करना पड़े का इसको कोई भी वेट नहीं करना पड़ेगा electron jet से बाहर निकल जाएगा यह बेटा बिरकुल बिरकुल फिर electron form instantaneous ejection of the electrons yes instantaneous process होती है बिरकुल इसमें कोई बेट नहीं करना पड़ेगा फटाक से बाहर निकल जाएगा पटाक से क्या गरेगा बाहर निकल जाएगा सब्द्रिक पान अ सब्सक्राइब बताओ और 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 जो maximum kinetic energy होगी मक्सिमम काइनिटिक एनेरजी होगी की एलक्ट्रोन की वो क्या है इंडिपेंडेंट होगी इंडिपेंडेंडेंट और इंडिपेंडेंडेंट और इंडिपेंडेंडेंट और इंडिपेंडेंडेंडेंट और इंटेंसिटी आफ लाइट इंटेंसिटी आफ लाइट इंटेंसिटी आफ लाइट इंटेंसिटी उसका कोई भी इंपक्ट ने अगा थे शुल फ्रिक्वेंसी इस गूर्टी इस बेटा और तर्ड जो है वो यह की एफ नॉट फ फ सुट भी एफ नॉट से बड़ा होना चीजिए एफ जो हमारा है जो मारी फ्रिक्वेंस यह वो ग्रेटर दैन ओना चीए अफ नॉट से यानि फाइंट फाइं मेगा एलक्ट्रोन वोल इस्ट्राइक अग न्यूक्लियस ओफ जाड इकोल टू एटी स्टॉप एंड रिवर्स इस डिरेक्शन बेटा जल्दी से बताईएगा यह आप लोग के इस बार भी पूचा गया था इस बार भी पूचा गया है तो जैड हमें दे र लगा एटी ठीक है बेटा और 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 काइनिटिक एनरजी कितनी दे रखिया 4.5 मेगा एलक्ट्रोन वोल्ट फॉर्मूला क्या कहता है फॉर्मूला क्या कहता है आर रोट यानिक इस अप्रोच मैं बोलता हूं रोट इस इक्वल टू क्या होता है वन अपन फोर पाई अपस काइनेटिक एनेरजी यही फॉर्मूला होता है नहीं होता है किसी के इसको अलावा को दिमाग में आ रहा है यहीं होता है नहीं होता है बोलो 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 टू जाड़ अब देखिए जाड़ी स्क्वार हो गया हम मुझे एक चीज़ बताओ यह फॉर्मूला होता है लेकिन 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 अम मैं बात करता हूं अलफा पाइटिकल के लिए अल्फा पाइटिकल के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा सर आर नोट इस इकूल to one upon four by epsilon not to ZE square बोलो हो गए निवा टू जाड़ होगा निवा अल्फा पाइटिकल के लिए बोलो होगा यंवा और और डिवाईट रजागा काइनितर आईक एनेर्जी तूपी तो हमें पता है इसको मैं क्या गर सकता हूँ वन अपन फॉर पाई एपसाल नोट जो होता है इसके वैल्यी ओती है 9 इंटू 10 थो पावर 9 ठीक है वो ले लो 19 into 10 to the power minus 19 divided by क्या हो जाएगा बेटा फोर पाई असनल काइनितिक एनेड़जी कितनी है पॉर पाइंट फाइव मेगा है इंटू टैंट टू टू पावर सिक्स हो जाएगा इलेक्टरन वोल्ट यानिकी 1.6 into 10 to the power minus 19 पूर ठीक है निया कितने लोगो को परेशानी है यह किसी को परेशानी है इतनी क्या किसी को परेशानी है इतनी बुलो नहीं है परेशानी तो मेरे यहां से देखो सर इस से एक यह गया एक यह गया टैंट टू पावर 6 नाइन है हटाव 10 हो जाएगा यह पर गया 16 देखो कितना हो जाएगा यह जाएगा सर 9 into 2 into 80 into 1.6 ठीक है 9 into 2 into 18 to 1.6 into 10 to the power कितना हो जाएगा देखो 19 है नौ प्लस का गया तो माइनस 10 हो जाएगा 6 गया उपर तो माइनस 6 यानिकी 10 to the power minus 16 divided by कितना हो जाता है बीटा 4.5 यहां से देखो 9 पंजे 45.5 पांच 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 है पांच पांच है पांच सोला क्योंकि मैं पॉइंट को अटा रहा हूं और 10 लगा रहा हूं ठीक है यहां से देखो कितना हुआ किसा 2 3.2 इंटू सोला इंटू 10 to the power minus 15 तो सोला ती अड़ा सोला दूनी बत्यस तीन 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 सोला ती अड़तालेस और तीन एक्क्यावन 10 to the power minus 15 कितना हो जाएगा 5.2 इंटू 10 to the power minus 15 और कितना हो जाएगा मीटर जल्दी बताओ बोलो हुआ है निवा 5.12 into 10 to the power हमने क्या किया देखो 16 था तो 160 से 16 उसको उठा के दे दिया और यार 14 हो जाएगा ना यह तो 14 14 14 14 14 14 14 ठीक है ठीक है बताओ किले रहा है बोलो क्लियर हुआ कर लोगे यह सवाल आया था इस बार कर लोगे कर लोगे किसी को परिशानी किसी को दिक्कत किसी के पेट में दार्द कुछ और इशू और यार लाइक वाइक तो कर दीजिए कर दीजिए भाई लाइक वाइक कर दिया करो यार चलो आगे चले आगे चले आगे चले आगे चले चले चली बताओ चले आगे चली नेक्स यह 13 सवाल बताओ अरे यह तो करी लिया भी अभी कर लिया यह तो भी यह बताई है वट इस दा न्यूक्लियर रेडियस आफ दी 125 एफ इफ दा इफ दाट आफ 27 एल इस 3.6 एफ फर मी अब देखो यार याद रखना एक चीज जब भी हमार से पूछा जाता है रेडियस अभी अभी मैंने फॉर्मुला रिवाइस कराय था तो आर नॉट एट टू दी पावर वन बाई ट्री ये लिखा था अगर मैं याँ पर देखूं मेरे पास दोच कंडिशन है एक तो है एफ फी 127 125 ठीक है और एक है अल 27 और radius of AL हमें दे रखी है कितनी दे रखी है radius of AL हमें दे रखी है 3.6 for me 3.6 for me FM तो मुझे पूछा गया है कि what is the nuclear radius of इसकी, यानि कि मेर से पूछा गया है RFE क्या होगा तो रखे सबसे पहले formula बनाई है तो क्या हो जाएगा RFE is equal to R not A का मतलब होता है बेटा ये ये हमारा क्या होता है A आप लोग को याद होगा कभी भी X होता है ये होता है A ये होता है Z, Z का मतलब होता है number of photons number of proton या इसी को मैं बोल सकता हूँ atomic number atomic number और इसको मैं बोलता हूँ इसको मैं बोलता हूँ mass number मास नंबर जो क्या होता है प्रोटोन प्लस न्यूट्रोन का सम होता है प्रोटोन प्लस न्यूट्रोन का क्या होता है सम हमारा होता है ठीक है प्रोटोन प्लस न्यूट्रोन का क्या होता है सम हमारा होता है अगर यह होता है तो रखो A की पावर A क्या होता है सर 125 तो 125 1 by 3 यह क्या हो जाएगा RAL is equal to R0 A का वैलू कितना हो जाएगा 27 1 by 3 ठीक है अब दोनों का डिवाइड कर दो क्या हो जाएगा आर भाई FE divided by RAL is equal to a ga R not और इसको क्या लिख सकते हो अगर 125 है तो 125 को मैं नहीं लिख सकता थाइव की पावर क्यूब और 27 को क्या में यह नहीं लिख सकता क्रितिगर मं खेंग रा खायव की पावर क्यूब करो गाई तो यह क्तना हो जाएगा डिवाइड वाई आर नोट तरी की पावर 3 1 by 3 तो इससे यह कैंसल आउड इससे यह कैंसल आउड यानिक सर आर नोट से आर नोट कैंसल आउड यह हो जाएगा 5 by 3 5 by 3 तो यह हमारा आगया है और एफई डिवाइड वाई आर एल इस इकवल टू हो जाता है बेटा 5 by 3 अब मुझे बताओ आर एल की वैल्यू दे रखिए है आरेल की वैलू दे रहे हैं 3.6 तो रख दो और एफ इस इक्वल टू कितना हो जाएगा सरी यह जाएगा 5 इंटू 3.6 डिवाइड बाइ 3 और एफम तीन से इसको काटो 1.25.6 यानिक सर 6.0 FM यह हमारी आगे 6.0 FM याद रखिएगा यह हमारे क्या हो गया है आंसर यह जाए अंसर आर इसकोल नाइन पॉइंट थी कांसे कर दिया मेरे भाई और इन नाइन पॉइंट थी कांसे कर दिया शेक्स आएगा ना 6 FM 9.3 कांसे कर दिया बेटा 6 आएगा ना 9.3 कांसे कर दिया बेटाजी 6 आएगा 6 समझ आ गया सबको समझ आया निया जल्दी बताओ समझ आ गया चलिए नेक्स पर चलते हैं नेक्स है यह शो दैट दाट डैंसिटी आफ दी न्यूकलियस और अवाइट रेंज आफ दी न्यूकलियस कॉंस्टेंट इंडिपेंडेंट आफ दी मास नंबर ए बताना है हमें कि हमारी जो डैंसिटी है ना उसमें ए कभी नहीं आता है बस यह हमसे पूछा इसने और अगी देंसिटी मतलब रोव इजिवुल टू मास एंडिवाइड लाइब वाल्यूम वीटा आज इस इक Schon to क्या होता है सरार कहाई कूल टू होता है और ps2 113 है ठीक है अब मेरे को बताओ मास अगर मास की बात है अगर मेरे पास अगर मेरे पास ए टोटल क्या है बेटा टोटल ए हैं उसके अंदर मास नंबर है तो अगर मुझे पूरा मास यह तो एक का मास M है तो इसका पूरी का क्या हो जाएगा में हो जाएगा और अगर मैं वालियूम की बात करता हूं तो वॉलिम कितना होता है, 3 by 4, 4 by 3, π.i.r. cube और 4 by 3, π.i.r. not का cube और a हो जाएगा, हो गाए नहीं हो इंगा, क्योंकि सर आर की जगा इसकोई रख दो, r की जगा इसकोई रख हो गाई तो है अडिका क्यों मुझे एक चीज़ पता क्या समय कहीं भी तुम्हें एए दिकhा कहीं भी एदिकhा नहीं दिकhा अगरине तैसे कॉंसेंट इंडीपेंडेंटिंट हैं इंडीपेंडेंड इनने अपर ठीकिпринг ठीक है, किलियर है, किलियर है नहीं है, जल्दी मुझे बताओ किलियर है नहीं है, किलियर है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ किलियर है नहीं है ठीक है, किलियर है, कोई किलियर है नहीं है 3 by 3 by 4 by R note का cube बोलो ठीक है निये जल्दी बता दो बोलो ठीक है निये जल्दी बता दो किलियर है किलियर है अगर किलियर है तो चलिए next यह पता हिए कि राइट टू characteristics features of distinguish between n-type and p-type semiconductor अब मैं पूरा semiconductor आपको revise करा देता हूं एक मिड़े कोई बात नहीं अक्षे कोई दिकत नहीं यार मतलब देखो एक बाहर का आके ऐसे बुड़ा कि कोई नहीं देख रहा है मतलब एक कभी comment नहीं आया उस पे ठीक है कोई बात नहीं है चलो देखो जब भी semiconductor की बात की जाती है देखो semiconductor की बात की जाती है मैं पूरा आपको semiconductor की history भी बता दूँगा semiconductor की जब बात की जाती है तो देखो semiconductor हम लोग दो टाइप से पढ़ते हैं एक हमारा होता है intrinsic semiconductor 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 और एक होता है extrinsic semiconductor semi conductor अब सबसे पहले देखो intrinsic semiconductor होता है ना बीटा इस अब सबसे पहले यह हमारा क्या होता है pure semiconductor होता है यानि कि सर इसके अंदर में कोई भी impurity side नहीं करता pure semiconductor होता है pure semiconductor और सबसे बड़ी बात पता है क्या है कैसे कि सर सिलिकन है तो इसके outer cell में कितने होते हैं four और semiconductor की लेकिन सरसब जो extrinsic semiconductor होता है तो इसको हम लोग बोलते हैं impure क्या बोलते हैं बेटा impure यानि की सर इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं impurities को add करते हैं क्या करते हैं impurities जो होती है न उनको add करते हैं impurities को क्या करते है add-on करते हैं ठीक है impurities को क्या करते है add-on करते हैं और जब impurity squad किया जाता है तो impurities को हम लोग दो तरीके से add करते हैं impurities हमारी क्या होती है लिटा दो तरीके क्योथि एक तो होता है trivalent आध़ एक होती है trivalent impurity और एक होती है pentavalent क्या होती पेटा pen Geral Impurity pen Parlament impurity trivalent का मतलब होता है बेटा जिसके outer cell में कितने होते हैं 3 electron होते है जिसके outer cell में 3 electron होते है यानिकि सर इस case में क्या होता है कि मान लिजिए silicon है silicon के कितने outer cell में कितने हुए सर 4 electron होते है silicon में लेकिन जो मैंने impurity डाली है impurity डाली है impurities के पास कितने हैं 3 electron है तो एक के साथ ये relation बना लिया एक के साथ ये बना लिया, एक के साथ ये relation बना लिया लेकिन यहाँ पर क्या है, कोई भी नहीं बसता है और यहाँ पर क्या रह जाता है वेटा, एक hole रह जाता है और जब कहीं पर hole रहता है न, तो उसको हम लोग बोलते हैं P-type semiconductor, क्या भूल देते हैं? P-type semiconductor P-type semiconductor, जबल देते हैं, P-type semiconductor हम लोग बोल देते हैं ठीक है, और इसके अंदर P-type का मतलब क्या हुआ, अब देखो यहाँ पर क्या है, P-type semiconductor है तो यहाँ पर hole जादा होंगे, यानि की majority charge carriers कोन होंगे majority में कौन होंगे, majority में कौन होंगे, वो होंगे sir, holes holes होंगे, majority में, ठीक है, और minority में कौन होंगे, sir, minority में कौन होंगे, वो होंगे electrons, electrons, ठीक है, अब बात आती है, sir, सबसे बड़ी क्या, कि sir, यह होगे pentavalent, अगर pentavalent है बेटा, तो pentavalent का मतलब क्या हुआ कि sir, हम लोग क्या करते हैं, जिसके outer cell में five electrons होते हैं, उस impurity को क्या करते हैं, addon करते हैं, ठीक है, उस pentavalent का मतलब होता है बेटा, जिसके outer cell में क्या होते हैं, five electrons होते हैं, जिसके outer cell में क्या होते हैं, five electrons होते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं pentavalent impurities, क्या बोलते है में पेंट वेट है ठीक है अब देखिए क्या हूआ अगर पेंट है तब स swiftly इसनकर माल दीजिये विलीकन है सिलिकन में क्यों है यह 22 के अंदर है Vou에서 और अगर इसका अबर साल में कितने रहा है है अगर इसके आउटर साल में इसके साथ relation बना लेगा, अब बचा 1, एक जो बचा हुआ है, सर इसको मैं क्या करता हूं, इसको मैं क्या करता हूं, एक TF बच जाता है, तो यहां पर कौन है, एक्स्ट्रा में कौन है इलेक्ट्रोन है एक इलेक्ट्रोन बच जाता है क्योंकि सर इलेक्ट्रोन चार पांच में से चार ही काम आए पांच वह विचार अकेला रह गया अगर अकेला रह जाता है तो इस टाइप से जो बनता है वो होता है एंट टाइप सेमी कंड़क्टर हमा और जो माइनर्टी में होते हैं, वो होते हैं हूल्स, यह लो, अब जतने चाहिए इसका आप लोगों से पूछ ले दोनों में डिफरेंस तो बता देना, ठीक है? बोलो ठीक है नहीं बोलो जल्दी बताओ ठीक है नहीं बोलो ठीक है या नहीं जल्दी बतादो ठीक है नहीं अब आप से कुछ भी पूछ ले अब आप बता पाओगे नहीं बता पाओगे मुझे बताओ अब मेरा नाम खराब थोड़ी करोगे भाई मेरा नाम खराब करोगे नहीं करोगे बोलो मेरा नाम खराब थोड़ी करोगे भाई भोलो भोलो अब बेटा सुनो ट्राइवलेंट है तो इसके पास होल है तो यह क्या कर सकता है एकसेप्ट करता है तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं एकसेप्टर इसको हम लोग बोलते हैं acceptor इसको कौन बोलेगा इसको हम लोग क्या बोलेंगे सर यह हमारा जो है N टाइप का इसको हम लोग बोलेंगे donor का बोलेंगे donor donate कौन करेगा जिसके पास होंगे ठीक है clear हो गया है सब को किसी को कोई परिशानी नहीं मैंने almost आपका पूरा clear करा दिया पूरा repeat करा दिया है पूरा ओके ओके-ओके-ओके-ओके ठीक है clear है सबको clear है ठीक है clear है clear है clear है clear है चलिए नेक्स्ट है आप देखो what are the energy bands energy bands कौन कौन सकते हैं राइट अनिक ट्यू अब देखो यहां पर बात बोलिये इसने change in temperature के basis पर हम लोग कैसे बोलते हैं तो देखो आपको पता होना चाहिए हमारे पास क्या होते है temperature के basis पर हम लोग चीजों को देखते हैं कैसे देखो temperature की बात की जाती हमारे पास क्या होते हैं दो तरीके के temperature होते हैं एक होता है negative temperature coefficient temperature coefficient temperature negative temperature coefficient एक होता है पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशेंट अब इसमें क्या होता है होता है वह मार व has RA in the case of metals में क्या होता है सर जैसे हं लोग टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो रजिस्ट्स किन्करीज होता है तो रजिस्टिविटी इंक्रीज होगि रजिस्तिविटी होती है तो Conductivity क्या होती है decrease होगी और Conductivity डेक्रीस होगी तो टाव degrees करता है यह याद रखिए का बात है और जब हम लोगी बात करते है मेता Semiconductor की या Insulator की semi conductors की तो This case में क्या होता है सर्थ Semiconductor में क्या होता है जैसे ही temperature बढ़ेगा जैसे temperature बढ़ता है वैसे क्या होता रजिस्टेंस डिक्रीज करेगा रजिस्टेंस डिक्रीज करेगा तो रजिस्टिविटी डिक्रीज करेगी तो कंडुक्टिविटी इंक्रीज करेगी कंडुक्टिविटी इंक्रीज करेगी तो टाव इंक्रीज करेगा याने की सार हम लोग जब temperature की बात करते हैं तो negative temperature coefficient कौन होता है सर समी conductor के लिए होता है जिसमें क्या होता temperature increase होगा तो resistance decrease करेगा resistance decrease करेगा resistance decrease करेगा ठीक है बुर ठीक है निया जल्दी बताओ गजंदर वर्मा नहीं बेटा गजंदर की क्लियरा सबको कitating 197 की है कि अगर की रहे यान यह जल्दी मुझे बताओ क्लियर है अगर क्लियर तो यह हमारा क्योण टेंपरीचर को बेसिस बता है और यह हमारी क्या एनरजी घृच्ट है आप पता है इसलिकार हमारे एनरजी बैंट की बात करते है तो इसके जियाद रख लीजिए अगले चलिए अगला होता है सर एक्स्प्रेइन हेल्दा हेल्प क्या बताना है डाइग्राम वर्किंग ऑफ दी पें जंसन डायोड अब देखो यह हाफ वेव रेक्टिफायर फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर भी यह होता है ते यह शीग है अब क्या होता है इसके अंदर का होता है कि बीटा हम लोग क्या करते हैं कि सर इसको वेव देते हैं वेव देने पर क्या होता है सर यह हमारे पास है क्या यह हमारे पास है हाफ वेव रेक्टिफायर की बात होगी तो उसके अंदर एक डायोड काम करेगा और जो फुल वेव रेक् करने देगा जब negative cycle आएगी तो यह क्या करेगा reverse बाइस में चला जाएगा तो reverse बाइस में आगे flow नहीं होने देगा ठीक है निया जल्दी मुझे बताओ अगर ठीक है तो यहां से क्या होगा सर पॉजिटिव है अब देखे पॉजिटिव आएगा तो पॉजिटिव मिलेगा पॉजिटिव मिलेगा लेकिन negative हमें नहीं मिलेगा और जब यह हमारे पास problem आ रही थी तो हमने क्या किया था बेटा हम लोगों हुआ है है हुआ है हुआ है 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 हादो डायोड यूज होंगे तो फुल वेव होगा और फुल वेव में हमें दोनों वेव मिलेंगी दोनों वेव मिलेंगी ठीक है क्लियर है तो इस तरीके से आपका complete होता है बाकि जो भी सक्षम बैच के अंदर अन्रोल करना चाते हैं तो यह सारी चीजे यह आपके लिए नहीं छोड़िए ठीक है थेंक यू सो मच यह सारी चीजे थी आप लोगों के लिए जो मैंने सारे important questions थे वो आप लोग के लिए करा दिये हैं और उमीद करूँगा कि अब आपको कोई परिशानी नहीं होगी और आप लोग exam के अंदर बहुत अच्छे से perform करके आओगे अब आपको सिर्फ revision करना है और revision करके चीजों को सीखना है ठीक है बेटा किलियर है अगर कोई doubt है कोई परिशानी है तो comment section के अंदर जरूर लिखना है और comment section में जैसे ही ये video complete हो जाए जरूर लिखना है कि और कैसा लगा आपको मज़ा आया नहीं आया और कैसे चीजे लगी आपको ठीक है जरूर से जरूर comment section में लिखना है और क्या मैंने आप लोग के लिए सब्सक्राइब की या नहीं की जो भी चीज़ है उनको comment section के अंदर जरूर लिखेगा thank you so much मेरे साथ अड़ा 24-7 इसकुल पर जुड़ने के लिए मैं तही दिल से आप लोग का शुक्रिया आदा करता हूं और उम्मीद करूँआ कि अकल का आपका पेपर बहुत अच्छा जाए और कल पेपर के बाद में जरूर लिखेगा कि सर आपका पढ़ाया हुआ हमारे लिए बहुत important रहा ठीक है so bye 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 to all thank you so much and अच्छा लगाया तो वीडियो को लाइक करना शेर करना कमेंट करना बाकी सब कल के लिए all the best अच्छे से पेपर लिख के आना यह thank you so much and by the tool